Good morning, good morning everyone. सबको साफ दिखाई दे रहा हूं मैं? Good morning, good morning, good morning Shivangi, Pooja, Vijay, everyone morning. भाई बाकी जितने लोग भी ज्वाइन करते जा रहे हैं लगातार कमेंट करते रहो भाई, अपना अटेंडेंस अटेंडेंस लगाते रहो, मुझे पता चलेगा जिससे आप लोग ज्वाइन ऑलरेडी कर चुके हो। भाई जितने भी लोग ज्वाइन कर चुके हैं लगातार अपना अटेंडेंस भी लगातार लगाते रहा करिए। Leena morning, Shivangi morning, Naira morning, Vijeta morning. Because देखो मैंने आपको पहले भी बताया है कि इस 21 डेज बैच के बाद मैं दो बच्चों को सिलेक्ट करने वाला हूं जो सबसे ज्यादा अटेंटिव थे हमारे इन थ्रू आउट पूरे के पूरे बैच में। तो अटेंटिव रहना जरूरी है, सबसे पहले अटेंटिव रहना जरूरी है। Neha morning, Baswati morning, Shivangi morning. अच्छा, कितने बच्चे हैं जिन्होंने पिछले दो दिनों का होमवर्क पूरा पूरा कंप्लीट करा है? मतलब इंग्लिश का जो हमने रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन दिया था मैंने, और क्वांट में जो क्वालिटी क्वेश्चन का कल जो क्लास हुआ था, कितने बच्चे हैं जिन्होंने दोनों के दोनों होमवर्क पूरे करे हैं, ये बताओ। Kalash morning, Neha morning, kids entertainment morning, Diya morning, Parth, Neha, everyone morning, Amarendra morning. कितने बच्चों ने होमवर्क पूरा कंप्लीट करा? हर्ष मॉर्निंग, नायरा मॉर्निंग। <coughs> मतलब पूरे बच्चों में बस दो तीन बच्चे ही दिख रहे हैं मुझे जिन्होंने होमवर्क कंप्लीट करा। Guys that's very sad, because देखो मैं हमेशा बोल रहा हूं कि 21 दिनों 21 दिन हम क्यों बार बार बात कर रहे हैं कि 21 डेज आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज लेके आ सकते हैं, because 21 days can do that. भाई 21 दिनों के बाद आपकी लाइफ चेंज हो सकती है, बट उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। देखो घर पे बैठ के नॉर्मल क्लासेस लेके, देखो क्लास में क्या हो रहा है, क्लास में मैं आपके साथ क्वेश्चन करता हूं, एग्जामिनेशन में मैं आपके साथ नहीं रहने वाला हूं, क्वेश्चन मैं नहीं बनाने वाला हूं, जहां पे आप फंसोगे आपकी मदद मैं नहीं करने वाला हूं, उसमें आपकी मदद बस आपकी प्रैक्टिस करेगी, और वो प्रैक्टिस आपको होमवर्क के क्वेश्चंस कंप्लीट करके ही होगा। गाइस देखो <clears throat> मैं अगेन बोल रहा हूं कि सीरियस होना बहुत जरूरी है। SBI PO, RBI assistant, IBPS PO ये इजी एग्जाम्स नहीं है भाई। अगर सरल एग्जामिनेशन होते तो हर साल क्यों एसएससी, भाई पता है आपको एसएससी और बैंक में सबसे बड़ा फर्क क्या है? एसएससी का जो लेवल होता है वो बैंक के थोड़ा नीचे माना जाता है, इसलिए एसएससी में अराउंड अराउंड रेलवेज ले लो, रेलवेज में करोड़ के आसपास, मतलब एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ तक फॉर्म भरते हैं बच्चे। बट जैसे ही बैंक या इंश्योरेंस एग्जामिनेशन की बात आती है वो कुछ रह जाते हैं दस या पंद्रह लाख। पर वो जो दस पंद्रह लाख बच्चे होते हैं ना भाई, वो होते हैं क्रीम बच्चा। तो अगर आपको उन दस पंद्रह लाख क्रीम बच्चों से लड़ाई करनी है तो खुद को उस क्रीम कैटेगरी में डालना पड़ेगा, मेहनत दिन रात एक करके करनी पड़ेगी और स्टार्टिंग से सीरियस होना पड़ेगा।
भाई अगर इनमें से एक भी चीज कमी है ना आपके अंदर, मतलब एक भी चीज ऐसी है जो आप आज अपने अंदर नहीं ला पा रहे हो, आप पूरा फोकस नहीं करते हो, कॉन्सेंट्रेट नहीं करते हो, मेहनत नहीं कर रहे हो, दिन रात सो रहे हो, घूम रहे हो दोस्तों के साथ, प्लान कर रहे हो, पार्टीज कर रहे हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में बिजी हो, मैं स्टिल आपको बोल रहा हूं आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत कम डेली खुद ब खुद ही कर रहे हो। चीजों पे फोकस करो, फोकस करो अपने प्रिपरेशन पे, फोकस करो अपने करियर पे, फोकस करो अपने फ्यूचर पे, और फोकस करो अपने खुद के सपनों पे और घर वालों के सपनों में। चलो जितने बच्चों ने अभी अभी सेशन ज्वाइन करा है जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए और इसी के साथ जल्दी से सेशन का लिंक हर जगह सर्कुलेट कर दो सारे के सारे बच्चे। भाई अराउंड अराउंड पचास बच्चे हैं अभी सेशन में, जल्दी से फटाक से शेयर कर दो, फिर चालू करते हैं आज का सेशन। गाइस आज हम करने वाले हैं Direction_sense, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का सेशन। देखो आज के सेशन में हम कैसे करेंगे, जितने नए बच्चे हैं मैं उनको ये बता दूं भाई हमने एक नया सीरीज चालू करा है, इस सीरीज का नाम है 21 डेज चैलेंज। 21 डेज चैलेंज का ये मतलब है कि भाई 21 दिनों के बाद आपके अंदर एक आग उठती है। मेरा काम है आपके अंदर वो आग जगाना और इन 21 दिनों में पूरी कोशिश करूंगा कि SBI, IBPS मतलब यहाँ जितने भी बैंक और इंश्योरेंस एग्जामिनेशन हैं सबके रिगार्डिंग आपके अंदर से डर निकल जाए। हर टॉपिक हम कवर करेंगे, चाहे इंग्लिश का हो, चाहे क्वांट का हो, चाहे रीजनिंग का हो, और हर क्लास आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। एक भी पैसा मैं आप लोगों से नहीं ले रहा हूं, मैं पूरी मेहनत कर रहा हूं आप लोगों के साथ। बस रिटर्न में मुझे आप लोगों से एक चीज चाहिए और वो है आपका डेडिकेशन, आपका फोकस, आपका कॉन्सेंट्रेशन, आपका हार्डवर्क। अब इस सबको एक चीज बोलो या चार बोलो वो आपके ऊपर है, बट मुझे ये चीजें आपसे चाहिए। गाइज जितने बच्चे अभी अभी सेशन से जुड़े हैं जल्दी सेशन को लाइक कर दीजिए और इसके साथ जल्दी से इस वीडियो के लिंक को हर जगह शेयर कर दीजिए, टेलीग्राम ग्रुप पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक, ट्विटर, जहां पर भी आप लोग एक्टिव हो, जिस भी सोशल मीडिया हैंडल पर, अपने कोचिंग इंस्टीट्यूशन के दोस्तों को, अपने कोचिंग वाले दोस्त, गली वाले दोस्त, सबको शेयर कर दो, जल्दी से बोल दो आ जाएं, because आज एक बहुत बेहतरीन कंटेंट हम देखने वाले हैं Direction_sense के ऊपर। भाई आज इस क्लास के बाद आपके सारे के सारे डर खत्म हो जाएंगे रिगार्डिंग Direction_sense। और आज आप ये मान के चलो रीजनिंग जो हमारा पूरा का पूरा सेक्शन होता है उसके अंदर जो आप पहला स्टेप आज ले रहे हो इस 21 डेज चैलेंज में, ये बहुत बड़ा स्टेप है। तो पूरे सीरियसनेस के साथ आज चलेंगे, ठीक है। जितने बच्चे हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, because guys देखिए मैं नीचे भी आपको दिखा देता हूं, हमने लिखा है the total fees is hundred percent off, एक भी पैसा नहीं लग रहा है आपका इस पूरे के पूरे बैच का 100% ऑफ। मैं पूरी मेहनत कर रहा हूं आप लोगों के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उसके लिए बस आपको छोटा सा काम करना है, जल्दी से चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और फटाक से हर जगह शेयर कर दीजिए। <clears throat> देखो Direction_sense की बात करते हैं। Good morning, good morning, good morning everyone, good morning everyone, good morning. <clears throat> चलो ठीक है, और हम ना कि हर चीज देख रहे हैं, इस जो हमारा हमारा पूरा बैच चल रहा है इसमें हर टॉपिक देखेंगे। मैं इसका आपको एक बार पूरा का पूरा स्लाइड दिखा देता हूं, अपना शेड्यूल भी दिखा देता हूं। जो बच्चे अभी भी नए नए जुड़े हैं भाई, पूरा का पूरा आप लोगों को शेड्यूल दिखा देता हूं, जिससे आपके सारे डाउट्स खत्म हो जाएंगे। भाई ये रहा हमारा पूरा शेड्यूल। भाई हमने 28 फरवरी से क्लासेस चालू करी है, मतलब परसों मंडे से। उस दिन हमने करी थी इंग्लिश की क्लास, कल थी हमारी क्वांट की क्लास, आज हमारी अगेन रीजनिंग की क्लास, और इसी सीक्वेंस में हम चलेंगे। हर दिन एक टॉपिक उठाएंगे और उसको पूरा कवर करने की कोशिश करेंगे। इसमें मैं अपना पूरा टाइम आप लोगों को देने के लिए तैयार हूं बकायदा, बट आप लोगों को मेहनत करनी पूरी जरूरी है। जितने नए बच्चे हैं जिनको शेड्यूल के बारे में कुछ नहीं पता है, जल्दी से इस स्क्रीन का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। ये हमारा पूरा शेड्यूल है। बाकी का शेड्यूल ये है भाई, 26 मार्च मतलब एग्जैक्टली आपके RBI Assistant वाले एग्जाम के दिन तक डेली ये क्लासेस चलने वाली हैं। एक भी बच्चे को हम पीछे नहीं छोड़ेंगे, हर बच्चे को साथ में लेके आगे चलेंगे और हर बच्चे की कोशिश करेंगे कि वो SBI PO या बाकी सारे बैंक इंश्योरेंस एग्जाम में बहुत अच्छी दावेदारी पेश कर सके। ये आपका पूरा का पूरा शेड्यूल है। इसी के साथ 27 मार्च को हम रख रहे हैं एक फुल मॉक टेस्ट। अभी मैं इसके बारे में प्लान कर रहा हूं कि किस तरीके से फुल मॉक टेस्ट होगा, बट पूरी कोशिश रहेगी कि फुल मॉक टेस्ट हम बाकायदा अच्छे तरीके से करें, जिससे आप लोगों को बहुत मदद मिलेगी। ठीक है, चलो <clears throat> देखो direction_sense का आपको मोटा मोटा बता देता हूं। Direction_sense में कोई भी नई चीज नहीं होती, और direction_sense में सबसे बड़ी खासियत यह है कि वो टॉपिक बहुत छोटा है। मतलब जितने आप चाहे नए बच्चे हो या पुराने बच्चे हो, आपको कॉन्सेप्ट से ज्यादा ना क्वेश्चन से चीजें समझ आएंगी। ठीक है, तो हम आज ऊपर लिखते हैं। देखो इसको direction_sense कहते हैं या कुछ लोग बोलते हैं direction and distance sense, direction and distance sense. <clears throat> Guys चलो क्लास चालू करते हैं। ठीक है, Direction and Distance सेंस, इसमें हम क्या करते हैं, देखो इसमें क्या होता है जनरली आपने कई बार अगर क्वेश्चन अभी तक देखे होंगे तो होता है नॉर्मल आपके जो डायरेक्शंस होते हैं, भाई नॉर्मल में हमारे क्या क्या डायरेक्शन होते हैं, एक होता है नॉर्थ, एक होता है साउथ, ऐसे ही होता है ईस्ट, एक होता है वेस्ट। इतने इतने डायरेक्शंस होते हैं, that's it. इससे ज्यादा हमें गणित नहीं लगानी है। इन क्वेश्चंस की सबसे ज्यादा खासियत क्या होती है कि इसमें जो हमारा दिमाग होता है ना, ये जो बादलों की तरह हमारा दिमाग होता है, इसको हमें यूज ही नहीं करना। जितना जितना और जो जो एग्जामिनर क्वेश्चन में बोल रहा है बस हमें उतना उतना करना है, दिमाग लगाना ही नहीं। ये बादल जो हमारे दिमाग में उड़ते रहते हैं ना, इनको बिल्कुल भूल जाओ, बंद कर दो, फोड़ दो सारे बादलों को अगर direction_sense का क्वेश्चन आए तो। इसी वजह से ये वाला कॉन्सेप्ट, ये वाला टॉपिक बहुत ईजी होता है एग्जामिनेशन में। कॉन्सेप्ट बहुत छोटा है, बहुत माइनर है, जल्दी से बता देता हूं, अभी फटाक से क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। <clears throat> ठीक है, अच्छा किसी बच्चे को मेरी आवाज में प्रॉब्लम तो नहीं आ रही? आवाज में या विजिबिलिटी में कोई इशू? गाइज आज कोई इशू? हाँ ओके ओके, पेन विजिबल नहीं है, right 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 right, wait a second guys. किसी को आवाज में या बाकी कोई इशू आया आज?
चलो पेन विजिबल हो गया सबको? <clears throat> चलो पेन आ गया स्क्रीन पे, और कोई दिक्कत? भाई yesterday's class was too difficult. कवाई क्या प्रॉब्लम आया था कल? यस्टरडेज क्लास में क्या इशू आया कवाई? <clears throat> अब तो आ गया भाई। कल वाली क्लास में क्या प्रॉब्लम आया भाई? हमने तो बहुत बहुत डिटेल में करा था। हाँ, कुछ हाई लेवल क्वेश्चन जरूर लिए थे हमने, और वहां पे हमने ये भी बात करी थी कि भाई अगर आप वो फैक्टर वाला मेथड सीख जाते हो तो फोड़ के आओगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन और दो से ढाई मिनट के अंदर तो पेल दोगे, मतलब पेलना होता है ना, पेल दोगे बहुत इजीली। तो जिसको प्रॉब्लम आई ना, अच्छा जितने नए बच्चे हैं, कोई भी बच्चा है जिसको मैथ से डर लगता है, गाइस कल हमारी क्वांट में हमने पहला बैच लिया था क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज देखी थी हमने उसमें। मैंने अपना एक पर्सनल आपको एक स्ट्रैटेजी बताई थी, उसमें एक तरीका होता है उसको बोला जाता है factor method. Factor method method मैंने आप लोगों को बताया था। चलो मोटिवेशन, मोटिवेशन सुबह सुबह सबको आ गया मोटिवेशन। चलो अब direction_sense की बात कर लेते हैं, मोटिवेशन आता रहेगा। चलो <clears throat> direction_sense में बेसिक हमारे चार डायरेक्शन होते हैं, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ। ठीक है, सबसे पहले एक बच्चा बोलेगा कि सर मुझे तो नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ भी नहीं आता सर, मैं तो हिंदी मीडियम से पढ़ता हूं। कोई बात नहीं बेटा, तू हिंदी मीडियम से पढ़ ले, तू पंजाबी मीडियम का होना है, ओडिया मीडियम, उर्दू मीडियम, कोई भी मीडियम हो, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ तो शायद सारे बच्चों ने सुना ही होता है। भैया एक सिंपल वर्ड होता है जो हम बचपन से देखते हैं, उसको बोलते हैं न्यूज। न्यूज का क्या मतलब होता है? North east west south, news उसी से बनता है। जो हम न्यूज देखते हैं ना अखबार में, वो जो आती है आपकी न्यूज, वो इसी से बनती है। देखो इसको समझाने का आपको एक तरीका बताता हूं। तरीका क्या है, आप सबसे पहले नॉर्थ पकड़ लो, नॉर्थ पकड़ लो सबसे पहले, उसके बाद उसके क्लॉकवाइज चलो। क्लॉकवाइज मतलब क्या होता है? क्लॉकवाइज होता है जैसे घड़ी मूव करती है। घड़ी कैसे मूव करती है इस डायरेक्शन में, भाई इसको बोला जाता है क्लॉकवाइज, राइट। इसमें कोई इशू नहीं होगा किसी बच्चे को। एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है? घड़ी की उल्टी दिशा में। घड़ी की उल्टी दिशा क्या होती है ये, इसको इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे एंटी क्लॉकवाइज। इसमें कोई इशू भाई? क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है ये सारे बच्चों को पता होगा भाई, घड़ियां तो हम बचपन से ही देख रहे हैं। चलो नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ कैसे होता है भाई? आप कहीं का भी नॉर्थ पकड़ो और क्लॉकवाइज घूमना चालू करो। भाई क्लॉकवाइज घूमोगे तो सबसे पहले आएगा आपका ईस्ट, फिर ईस्ट के बाद क्लॉकवाइज घूमोगे तो आपका आएगा साउथ, फिर इसके बाद घूमोगे तो आएगा वेस्ट, और वापस घूमोगे तो आ जाएगा नॉर्थ। मतलब नॉर्थ पकड़ो और क्लॉकवाइज घूमना चालू करो, नॉर्थ के राइट में आएगा ईस्ट, ईस्ट के बाद आएगा वेस्ट, और साउथ, साउथ के बाद आएगा वेस्ट, वेस्ट के बाद आएगा नॉर्थ। परफेक्ट, इतनी चीजें मैक्सिमम बच्चों को क्लियर हो गई। ठीक है, एक और डाउट जो बच्चों को आता है, एक मैं आपको सारे डाउट्स क्लियर कर रहा हूं सबसे पहले, बिकॉज आपको भी डाउट्स ही आएंगे, बिकॉज इसके हम क्वेश्चंस बहुत देखेंगे आज। <clears throat> देखो सबसे पहला प्रॉब्लम क्या आता है जब हम बोलते हैं कि भाई एक बंदा है शाम, शाम ना अपने घर से निकलता है, नॉर्थ की तरफ जाता है, इसके बाद ना सर क्वेश्चन बोलते हैं कि वो राइट मुड़ता है। हम बोलते हैं राइट मुड़ने का क्या मतलब है? राइट मुड़ने का मतलब है कि एक बच्चा जो ऐसे सामने खड़ा है, आप मान के चलो भाई राइट कहाँ है आपका, राइट ये है, लेफ्ट ये है, तो आप क्या बोलोगे राइट मुड़ा। सर राइट मुड़ गया पांच किलोमीटर चला, भाई राइट मुड़ के पांच किलोमीटर चला। अब वो किस डायरेक्शन में अपनी शक्ल करके बैठा है? भाई एक बच्चा इस इस ग्राफ के हिसाब से देखो, ये वाले ग्राफ के हिसाब से देखो, एक बच्चा जो यहां पे उसका घर था, ये उसका घर था, नॉर्थ डायरेक्शन में चलता है, ऊपर की तरफ जाता है और फिर पांच किलोमीटर इधर मुड़ जाता है, तो अब उसका क्या डायरेक्शन होगा? भाई कोई भी बच्चा बता देगा कि सर उसका ईस्ट डायरेक्शन होगा, अब उसका मुंह ईस्ट डायरेक्शन की तरफ होगा सर, ठीक है। अब एक बच्चा है जो ईस्ट डायरेक्शन की तरफ मुंह करके बैठा है, तो मतलब उसका मुंह ऐसा होगा, उसका मुंह ऐसा होगा, उसका लेफ्ट हैंड इस तरफ होगा, राइट हैंड इस तरफ होगा, मतलब अंदर की तरफ लेफ्ट हैंड होगा, बाहर की तरफ राइट हैंड होगा। इसका मतलब क्या है, ये ईस्ट वाला जो ईस्ट फेसिंग जो बंदा होगा कोई भी, उसका नीचे की तरफ मतलब बाहर की तरफ होगा राइट हैंड और ऊपर की तरफ अंदर की तरफ होगा लेफ्ट हैंड। इसमें किसी बच्चे को इशू, किसी बच्चे को इसमें इशू आया? एक सेकेंड, इसको थोड़ा छोटा करना। भाई ईस्ट में लेफ्ट कैसे होगा, राइट क्या होगा, ये समझ आ गया सारे बच्चों को, ठीक है फाइन। अब हम बोलेंगे कि सर ये ईस्ट, ये तो ऊपर गया पांच किलोमीटर ऊपर जा रहा था, फिर लेफ्ट मोड़ा राइट मोड़ा ये पांच किलोमीटर, इसके बाद ना इसने वहां से भी एक और राइट लिया। राइट लेने का क्या मतलब होता है यार, ईस्ट में बंदा है राइट लिया, इसका मतलब बाहर की तरफ चला वो, ओके ओके ओके, मतलब ये इस तरफ चला। मैंने बोला भाई ऐसे ना सात किलोमीटर और चला ये, हमने कहा चलो भाई, भाई क्वेश्चन बोल रहा है हमें, हमने सबसे पहले क्या सुना है, इसका कॉन्सेप्ट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अपने दिमाग के बादलों को शांत करना है, दिमाग के बादलों को उड़ने नहीं देना है direction_sense में, जितना क्वेश्चन बोल रहा है उतना करना है। भाई वो सात किलोमीटर राइट डायरेक्शन में मुड़ा और नीचे की तरफ चला। अब क्वेश्चन पूछेगा कि भाई अब उसका क्या डायरेक्शन है, भाई वो यहां से चालू हुआ, फिर वो इधर राइट मुड़ा और फिर एक और बार राइट मुड़ा, भाई अब उसका क्या डायरेक्शन है? भाई कोई भी बच्चा बता देगा सर इस डायरेक्शन के हिसाब से तो हम बता देंगे सर वो ना साउथ डायरेक्शन में था सर बच्चा, ठीक है ना, साउथ डायरेक्शन में था बच्चा, बिल्कुल सही बात है। तो नीचे क्या आ गया, साउथ डायरेक्शन। अब हमें डाउट होगा कि सर साउथ में तो है, बट अब इसका लेफ्ट और राइट कहां होगा? यही इश्यूज आते हैं। देखो ये बहुत कॉमन इश्यूज हैं जो आपको बता रहा हूं और बहुत डिटेल में बता रहा हूं, कोई इतना डिटेल में नहीं बताएगा। साउथ के बाद जब हम साउथ में आके खड़े हो गए तो अब इसका राइट और साउथ कहां है और राइट और लेफ्ट कहां है? एक सेकंड गाइस, मैं थोड़ा क्लियर कर रहा हूं, ये हटा देते हैं यहां से, इसकी जरूरत नहीं है। भाई एक बच्चा, अरे हट जा, क्या हो गया, चलो हाँ, अब वो साउथ में आ गया तो अब उसका लेफ्ट और राइट कहां है भाई? साउथ का लेफ्ट और राइट नॉर्थ के लेफ्ट और राइट के उल्टा होगा। भाई देखो हमने क्या देखा था, नॉर्थ का लेफ्ट और राइट कहां है, जो हमारा लेफ्ट और राइट है भाई मेरा राइट यहां पे होता है नॉर्मल, लेफ्ट यहां पे होता है। साउथ का क्या होगा, साउथ का इसका उल्टा होगा। साउथ का उल्टा कैसे होगा, साउथ के लेफ्ट में होगा उसका राइट, ये हो गया उसका लेफ्ट, और राइट में होगा उसका लेफ्ट, ये ये हो गया उसका राइट। परफेक्ट, इतनी चीज क्लियर हो गई। अब हम बात करेंगे सर वेस्ट में कैसे देखेंगे। भाई वेस्ट में ना आपको एक बहुत अच्छा तरीका बताता हूं अभी के लिए, फिर इसको और मॉडिफाई करूंगा और इजी करूंगा आप लोगों के लिए। भाई मैं वेस्ट की तरफ मैंने मुंह करा, मैंने वेस्ट की तरफ मुंह करा, अब मैंने देखा ये मेरा राइट हैंड है, ये ना अंदर की तरफ आ रहा है, और ये मेरा लेफ्ट हैंड है, ये बाहर की तरफ जा रहा है। इसका मतलब राइट हो गया यहाँ पे ऊपर वाला डायरेक्शन, लेफ्ट हो गया यहाँ पे नीचे वाला डायरेक्शन। क्लियर? क्लियर? राइट हो गया ऊपर वाला डायरेक्शन, लेफ्ट हो गया नीचे वाला डायरेक्शन। ये एक बेसिक लेमैन जो बिल्कुल नया बच्चा है, जिसको रीजनिंग से डर लगता है, जिसने आज तक अखबार नहीं पढ़ा, ये उसके लिए था, ये तरीका उसको समझाने के लिए था। अब देखिए वो बच्चा जिसको सब कुछ आता है उसको हम कैसे समझाएंगे? सॉरी भाई, एक वो बच्चा जो इंग्लिश मीडियम से या हिंदी मीडियम से पढ़ा है, बच्चा हमेशा से बढ़िया था, पढ़ने में बढ़िया, दिमाग तेज है, दिमाग तेज होना चाहिए भाई आपका, तो कैसे बताओगे भाई? आप कोई भी डायरेक्शन पकड़ो और उसका क्लॉकवाइज मूव करो, जो हमने यहां पे बात करी क्लॉकवाइज, कोई भी मान के चलो आप नॉर्थ डायरेक्शन में हो, क्लॉकवाइज मूव करो, क्लॉकवाइज मूव करो, जो क्लॉकवाइज पहली चीज आएगी वो आपका राइट डायरेक्शन है और जो आखिरी चीज आएगी वो आपका लेफ्ट डायरेक्शन है। किसी भी डायरेक्शन से पकड़ लो, किसी भी डायरेक्शन को पकड़ लो। ये ईस्ट देखो, ईस्ट, ये रहा ईस्ट, ईस्ट का राइट क्लॉकवाइज कैसे आएगा भाई? ईस्ट में क्लॉकवाइज आएगा मेरा ऐसा, ये देखो पहला क्या आया, पहला ये आया, तो ये हो गया हमारा राइट। बाद में क्या आया, सबसे आखिरी में क्या आया, वो हो गया हमारा लेफ्ट। कोई भी डायरेक्शन पकड़ो, ये साउथ ले लो, ये लो साउथ, अब यहां से चलाओ क्लॉकवाइज, ये हमने चलाया क्लॉकवाइज। कोई डाउट गाइस? हर उसमें, हर इसमें यही होने वाला है। अरे क्लॉकवाइज वाली बात समझ आ गई सारे बच्चों को? क्लॉकवाइज चलना है हमें। गाइस हमें चलना है क्लॉकवाइज। चलो अगेन बताता हूं, ये है नॉर्थ, अरे सॉरी सॉरी सॉरी, चलो भाई एक है नॉर्थ डायरेक्शन, ये साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट। अब नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट कैसे होगा? वो होगा क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज चलेंगे हम, नॉर्थ से क्लॉकवाइज चलेंगे तो पहले ईस्ट आएगा, फिर साउथ आएगा, फिर वेस्ट आएगा। अब हम देखेंगे भाई नॉर्थ में क्लॉकवाइज चलाओ, नॉर्थ में क्लॉकवाइज चलाओ, नॉर्थ का क्लॉकवाइज कैसे चलेगा? ऐसे चलेगा। तो जो क्लॉक, सही चला है ना, हाँ सॉरी ठीक है, इधर से चलेगा। तो भाई जो क्लॉक में सबसे पहले आएगा वो हो गया आपका राइट डायरेक्शन, ये हो गया आपका राइट डायरेक्शन। अरे क्या हो गया आज पेन को, एक सेकंड, ये हो गया आपका राइट डायरेक्शन और ये हो गया आपका लेफ्ट डायरेक्शन। ऐसे ही हर सब में कर लो भाई, इधर से चलाओ, इधर से चलाओ, अगेन चलाओ क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज कैसे चलेगा, इधर इधर चलेगा नीचे से क्लॉकवाइज, तो ये चला लो आपका क्लॉकवाइज, ठीक है। जितने क्लॉकवाइज चलाओगे, क्लॉक में पहले क्या आता है राइट, तो पहले लगा दोगे राइट, और बाद में क्या आता है लेफ्ट, बाद में आएगा लेफ्ट, ठीक है। बेसिक चीजें हमें क्लियर हो गई, क्लॉकवाइज कैसे चलाना है ये हमें समझ आ गया। अब हम अगेन बात करते हैं भाई सर एक है नॉर्थ, अरे एक सेकेंड मैं पेन वापस अपना रीस्टार्ट करता हूं, पेन में I think कोई इशू आ रहा है, वेट अ सेकेंड, एक सेकेंड रुकिएगा गाइस। गाइस जितने भी बच्चे अभी अभी सेशन से जुड़े हैं जल्दी से सेशन को लाइक कर लीजिए, और अगर आप पहली बार the alpha banker channel पर आए तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करके जाइए, because हम बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट अभी यूज कर रहे हैं अपने चैनल पर, और हमने एक नया बैच चालू करा है particularly for SBI, IBPS, RRB, RBI assistant, और ये बैच आपके RBI Assistant आने तक डेली बेसिस पे हर दिन चलने वाला है, तो आपको बहुत बहुत मदद मिलने वाली है इस बैच से। फाइन, ठीक है, हमें ये समझ आ गया कि भाई हम लेफ्ट और राइट कैसे डिसाइड करेंगे, ठीक है। नॉर्थ उसके नीचे साउथ, ये हम ऐसे बनाएंगे, ये हो गया हमारा ईस्ट, ये हो गया हमारा वेस्ट, ठीक है। अब एक और चीज होती है उसको ये ये हो गया हमारे मेन डायरेक्शंस। एक चीज और होती है उसको बोला जाता है सब डायरेक्शंस। सब डायरेक्शंस क्या होता है, सब मतलब क्या होता है, मेन के साइड वाला, मेन के साइड वाला। तो सब डायरेक्शंस कैसे होंगे भाई, ये नॉर्थ डायरेक्शन है, ये ईस्ट डायरेक्शन है, तो नॉर्थ और ईस्ट के बीच वाले को हम क्या बोलेंगे, नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। ऐसे ही साउथ डायरेक्शन है, ये ईस्ट डायरेक्शन, तो इसके बीच वाले को क्या बोलेंगे, साउथ ईस्ट। बेसिक, बहुत बेसिक भाई, ये साउथ है वेस्ट है, भाई सब डायरेक्शन साउथ और वेस्ट के बीच में क्या होगा, साउथ वेस्ट। वैसे ही नॉर्थ और वेस्ट के बीच में क्या होगा, नॉर्थ वेस्ट। अभी कोई इशू बच्चे को, भाई किसी भी बच्चे को direction_sense में कोई प्रॉब्लम, और यहां आपका कॉन्सेप्ट खत्म, चुन्ना सा इतना सा टाइनी कॉन्सेप्ट है, और इस कॉन्सेप्ट के चक्कर में मैं आपको बता रहा हूं हजारों लाखों बच्चों बोल रहा हूं जो direction_sense के पांच क्वेश्चन करने में ना तीन से चार मिनट लेते हैं, लिटरली बोल रहा हूं। और आपको हंसी आएगी इस क्लास के बाद जब आप बोलोगे कि सर पांच क्वेश्चन करने में तीन से चार मिनट, सर हमें तो पांच क्वेश्चन करने में एक से डेढ़ मिनट लगता है, इस क्लास के बाद तो इतना ही लगेगा। अब आप देख लो, यही बात है, बेसिक कॉन्सेप्ट समझे, उसके बाद फटाक से क्वेश्चन की तरफ बढ़े, बस इतना काम है, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ आ गया भाई, अब पांच मिनट में पांच क्वेश्चन एक से डेढ़ मिनट में कहना कैसे करना है उसकी तैयारी चालू करते हैं, ठीक है।
सबसे पहले सारे के सारे बच्चे मेरे कहने पे इस क्लास के लिंक को शेयर करिए, इस क्लास के लिंक को शेयर करिए, because लगातार बच्चे बढ़ नहीं रहे हैं, लगातार बच्चे बढ़ने चाहिए। क्लास चालू हो चुकी है, बहुत तेजी से हम आगे बढ़ रहे हैं, कॉन्सेप्ट पूरा हो चुका है, अब क्वेश्चंस की बारी है। जल्दी से फटाक से शेयर करो, हर बच्चे को बोलो जल्दी से क्लास में आए और क्लास को अटेंड करें, हर बच्चे को। इसी के साथ जितने भी नए बच्चे हैं क्लास को लाइक गाइस जरूर कर लीजिए। और अगर आप पहली बार द ALFA Banker चैनल पर आ रहे हैं गाइस, मैं आपको बोलूंगा अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं ना तो कोई औचित्य नहीं बनता है आपके उसकी प्रिपरेशन का, बिकॉज इससे सटीक, इससे डिटेल में आपको पूरे यूट्यूब पे कोई नहीं पढ़ाने वाला है, और फ्री में तो बिल्कुल भी नहीं। बहुत बहुत डेडिकेशन के साथ मैं आपको पढ़ा रहा हूं, बस उतने ही डेडिकेशन के साथ आपको पढ़ना है। फाइन, चलो चलो आप लोग इतना इतना करो, हम क्लास चालू करते हैं, राइट। चलो अपना हम लेके आए, कहाँ गया, हाँ। अब direction_sense के गाइस क्वेश्चन से चालू करेंगे, बिकॉज कॉन्सेप्ट इतना ही है। बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ आ गया, आपके अंदर वो एक कॉन्फिडेंस आ गया, दैट्स इट, उसके आगे आपको कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। अब डायरेक्टली हम क्वेश्चन से चालू करेंगे चीजें, ठीक है, परफेक्ट। अब थोड़ा साउंड आएगा शायद पीछे, कुछ कुछ तो उसको इग्नोर करना, ठीक है गाइस। इस हमारी पूरी सीरीज का मतलब हमारे पूरे twenty, 21 डेज चैलेंज का नॉलेज पार्टनर है गाइडली। तो अगर किसी भी बच्चे ने अभी तक गाइडली का पूरा PDF Bundle बाय नहीं करा है तो गाइस जरूर कर लो, बिकॉज आई थिंक या तो कल रात को या आज रात को ना इनका अल्टीमेट पीडीएफ वाला जो बंडल है ना उसका जो ऑफ है वो खत्म होने वाला है। इन्होंने बहुत एक्सेसिव ऑफ दे रखा है, अभी अराउंड 80% का ऑफ चल रहा है। इसी के साथ अगर आप हमारा कोड लगाओगे, अगर आप ये कोड यूज करोगे, ALFA, ALFA कोड यूज करोगे तो 80% ऑफ प्लस ऊपर से 12% और ऑफ, मतलब आपकी चांदी चांदी हो जाएगी। बहुत देखो महंगा तो ऑलरेडी नहीं था ये, बट कंटेंट बहुत अच्छा है, इसलिए मैं सारे बच्चों को बोलता हूं जरूर खरीद लो। और इसी के साथ मैं जितने भी होमवर्क आपको दे रहा हूं इस पूरी सीरीज में, वो प्रॉपर गाइडली के PDF Bundle से ही मैं दे रहा हूं, तो सारे के सारे बच्चे एक बार इसको बाय जरूर कर लो। सस्ता पड़ेगा आपको, ज्यादा महंगा नहीं पड़ेगा और आप लोगों को बहुत बेनिफिट होगा। गाइस देखो आपको पता है मेरे, मेरे पास ऑलरेडी सैलरी आती है, तो मुझे आप लोगों से पैसे लेने की जरूरत नहीं है, मैं किसी बच्चे से पैसा लेना नहीं चाहता हूं। आप लोगों की मदद हो, आप लोगों को सही कंटेंट मिले, इसलिए मैंने उनसे बात करी और इसलिए हमने बोला कि भाई हमें एक्स्ट्रा 12% वाला कोड दो जिससे मैं अपने बच्चों को दूं और उनको और ज्यादा फायदा हो। फाइन, मुझे आपसे पैसा नहीं चाहिए, मेरे पास सैलरी है and, and I am self sufficient. भाई मैं आराम से कमाता हूं पैसा, अच्छा कमाता हूं, अच्छी जगह रहता हूं, अच्छा खाता हूं। अगर आपको लगता है कि आपको तैयारी और अच्छी करनी है तो गाइडली का PDF Bundle बाय कर लीजिए, नहीं तो आपकी मर्जी है, राइट। चलो गाइस क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पे है, आप लोग ट्राई करोगे या मैं ही चालू करूं? आप चलो मैं, मैं, मैं ही बनवा देता हूं आपको, मैं ही करवा देता हूं, राइट। चलो कोई इशू नहीं। क्वेश्चन नंबर 1 साथ में करते हैं, सबको स्क्रीन पे दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 1?
चलो भाई क्वेश्चन नंबर वन हमारी स्क्रीन पे है। चलो ये बोल रहा है कि point A is four metre north of point C. भाई point A is four metre north of point C, इसका क्या मतलब है भाई? अगर एक पॉइंट ए होगा वो सी जो पॉइंट है उससे चार मीटर नॉर्थ में है। नॉर्थ कहाँ है? ऊपर है। अगर आपको डाउट होता है तो आप क्या करा करो, सबसे पहले ना ऐसे एक बना लिया करो, ये है नॉर्थ, ये है ईस्ट, ये है साउथ, ये है वेस्ट। सबसे पहले अपनी कॉपी में कोने में बना लिया करो direction_sense का क्वेश्चन करने से पहले, ठीक है। चलो भाई point A is four metre north of C, मतलब सी से चार मीटर नॉर्थ में है पॉइंट ए, मतलब सी के ऊपर होगा, <coughs> सॉरी सी के चार मीटर ऊपर होगा, वो हमने बना दिया भाई ए चार मीटर नॉर्थ में है सी से। अगला क्या बोल रहा है, point F is ten metre east of G. देखो गाइस आज हम जितने भी क्वेश्चन करेंगे ना वो क्वेश्चन रहने वाले हैं आपके ट्रिकी क्वेश्चंस। मैं बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आपको नहीं कराऊंगा, आपको मैं ट्रिकी क्वेश्चंस करवाऊंगा और आपको आज ही के आज जो हमने बोला है पूरा कॉन्सेप्ट तैयार करेंगे, आज ही के आज आपको इतना सशक्त और इतना तैयार कर दूंगा कि आप डायरेक्टली जाके मॉक टेस्ट में Direction_sense के क्वेश्चन लगा सको। जिस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में और मॉक टेस्ट में देखने को मिलेंगे ना, उस टाइप के क्वेश्चंस हम आज क्लास में करने वाले हैं, right. <clears throat> Wait a second guys, ठीक है चलो अब मैंने लॉक कर दिया। भाई जिस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं एग्जैक्टली उसी तरीके के क्वेश्चन आज हम करेंगे। छोटे वो इजी वाले क्वेश्चन मैं आपको नहीं करवाऊंगा कि आज आपको करवा दिया फिर कल पेपर में आपने देखा तो आपने कहा सर ये तो हो ही नहीं रहे हमसे, उस टाइप के क्वेश्चंस नहीं करेंगे, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस ही करेंगे आज। फाइन, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है, देखो आगे क्या बोल रहा है, point F is ten metre east of point G. East में होने का क्या मतलब होता है? देखो अब सबसे पहली बात देखो, हमने क्वेश्चन कहां से चालू करा, पॉइंट ए से और पॉइंट सी से, ठीक है। अब ये नए दो कैटेगरी और ले आए, मैं नए दो कैरेक्टर और ले आए, पॉइंट एफ और पॉइंट जी। हमने कहा यार ये क्या होता है, ये तो हमें पता ही नहीं है, तो हमने कहा छोड़ो बाद में देखेंगे। अब ये बोल रहा है पॉइंट एफ है ना वो दस मीटर ईस्ट में है जी से, जो जी खुद ब खुद जो है जी वो एच पॉइंट से साउथ में है, इसको अलग से बना लो कोने में। भाई पॉइंट एफ जो है ना वो जी से ईस्ट में है, ईस्ट कहां पे होता है, ईस्ट इस तरफ होता है, इस तरफ। तो पॉइंट जी कितना मीटर, पॉइंट एफ कितना मीटर ईस्ट में है, पॉइंट एफ दस मीटर ईस्ट में है, भाई हमने बना लिया। और पॉइंट जी जो है वो पांच मीटर साउथ में है, भाई पांच मीटर साउथ में एच से, तो भाई ये हो गया एच और पांच मीटर साउथ में है, हो गया। इतना हमने पूरी लाइन को ड्रॉ कर लिया। आगे बढ़ो, क्या बोल रहा है, point B is north of point D.
गाइस पेन अब तो विजिबल होगा आप लोगों का, I think now visible, right. Point B is north of point D, point B is north of point B, मतलब पॉइंट बी डी पॉइंट से नॉर्थ में है और पॉइंट डी, डी पॉइंट की बात हो रही है which is west of point E, D point E point के वेस्ट में है, ठीक है। इसको अलग से कोने में बना लो भाई। जो डी पॉइंट है ना, ये जो डी पॉइंट है ये ई पॉइंट के ईस्ट में है भाई, ई पॉइंट के ईस्ट में है, तो ये समझ आया कैसे हुआ, ई पॉइंट के ईस्ट में है, समझ आया सबको कैसे हुआ, ठीक है। और पॉइंट बी जो है वो नॉर्थ में है, बस इतना इतना इन्होंने बताया, इतना इतना हमने लिख लिया। यहाँ पे इन्होंने हमें डिस्टेंस नहीं बताया, फाइन। आगे क्या लिखा है, पॉइंट एफ is सात metre north of point E. अब देखो पॉइंट ई और पॉइंट एफ को ये रिलेट कर रहे हैं, इसको अब रिलेट करेंगे, मतलब ये वाला जो हमने बनाया था और ये वाला जो बनाया था, अब इसके बीच में हमें एक कनेक्टर मिल गया। पॉइंट एफ, देखो एक बोल रहा है point F is seven metre north of point E, point F is seven metre north of point E, seven metre north of point E, भाई सेवन मीटर यहां बना लेते हैं, अलग से बना लेते हैं। ये हो गया हमारा बी, ये था हमारा डी, ये था हमारा ई, ये बोल रहा है सेवन मीटर पॉइंट ऑफ ई, ठीक है। और point C is in middle of point B and H, point B is छह मीटर वेस्ट ऑफ एच। ठीक है, चलो ठीक है, यहां पे सात मीटर, सात मीटर में आ गया एफ। अब ये क्या बोल रहा है कि बी, देखो हमें यहाँ पे एक और ये, ये कनेक्टर दिया है, पॉइंट बी है वो छह मीटर वेस्ट है पॉइंट एच से, छह मीटर वेस्ट है पॉइंट एच से। गाइस इसको एक बार मैं और क्लियर कर रहा हूँ, साफ साफ बनाते हैं, साफ साफ बनाते हैं भाई। इन्होंने सबसे पहले बोला एक है यहाँ पे पॉइंट बी, ये है पॉइंट डी, ये है पॉइंट ई, सात मीटर, हमें पता नहीं है अभी एफ पॉइंट बी से ऊपर होगा या नीचे होगा, बट इन्होंने हमें ये बताया कि पॉइंट बी छह मीटर वेस्ट में है पॉइंट एच से, छह मीटर वेस्ट में है पॉइंट एच से। तो हमने बनाया ये छह मीटर वेस्ट में है पॉइंट एच से, वेस्ट हो गया, ये समझ आया सबको वेस्ट कैसे हुआ, ठीक है। अब हमने ऊपर क्या बनाया था कि पॉइंट एच के नीचे था पॉइंट जी, पॉइंट एच के नीचे था पॉइंट जी, ठीक है। यहाँ पे हमें ये पॉइंट पड़ा था, पॉइंट एच के नीचे था पॉइंट जी पांच मीटर, ये है पांच मीटर, पांच मीटर, छोटा छोटा बना रहा हूं मैं। और पॉइंट जी और एफ के बीच में दस मीटर का टाइम डिस्टेंस था, ये हो गया आपका दस मीटर। इसमें किसी को डाउट अभी? <clears throat> किसी को डाउट? भाई ये है छह मीटर का डिस्टेंस, ये है पांच मीटर का डिस्टेंस एच और जी के बीच में, और जी और एफ के बीच में दस मीटर का डिस्टेंस, ठीक है। एफ और ई के बीच में है सात मीटर का डिस्टेंस, ठीक है। तो डी और ई के बीच में टोटल डिस्टेंस कितना हुआ? टोटल डिस्टेंस हुआ बी से लेके एफ तक का, मतलब ये छह किलोमीटर प्लस ये दस किलोमीटर, टोटल डिस्टेंस कितना हो गया? ये हो गया हमारा सोलह किलोमीटर। किसी को डाउट?
ठीक है, अब हमें और क्या दिया था, हमने सब बना लिया, ए और सी हमारे पॉइंट रहेगा। ए और सी का हमें क्या ये दिखा, ये दिया देखो, point C is in the middle of point C is in the middle of point B and H. Point C आएगा यहां पर, ये इनके मिडिल में आ जाएगा पॉइंट सी, पॉइंट सी आ गया यहाँ पे, और point A is 4 metre north, point A is 4 metre north, ये पॉइंट ए, ये 4 मीटर बन गया हमारा पूरा का पूरा। बस ये हमें काम करना है, कोई दिमाग नहीं लगाना है। जो जो क्वेश्चन पेपर में हमें गिवन है, जो जो क्वेश्चन बोल रहा है वो हमने कर दिया, दिमाग लगाया ही नहीं। अब क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, what is the shortest distance between point B and point E. Point B और पॉइंट ई के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है? तो भाई देखो ये कितना टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, ये टोटल हाइट कितनी हो गई भाई, टोटल हाइट जो है बी और डी के बीच में, या बी और ये हो गया 7 मीटर प्लस ऊपर कितना है 5 मीटर, 7 और 5 कितना हो गया टोटल 12, टोटल 12 मीटर। अब लगाएंगे, जब भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बोलता है तो हम लगाते हैं पाइथागोरस थ्योरम। भाई इसकी हाइट है 12, बेस है 16, पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर क्या होता है, 12 का square perpendicular square plus base square. भाई 12 स्क्वायर कितना होता है, 12 का स्क्वायर होता है 144, 16 का स्क्वायर कितना होता है 256, 144 प्लस 256 कितना हो गया 400। इसका करो अंडर रूट तो 400 का अंडर रूट कितना होता है 20। मतलब क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बॉम्बे 20 मीटर हो गया हमसे, परफेक्ट हमसे हो गया, किसी भी बच्चे से हो जाएगा जो अभी क्लास देख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर 2 देखो भाई, what is the direction of point G with respect to point D. भाई पॉइंट जी जो है हमारा, एक सेकेंड भाई, पॉइंट जी जो है ये रहा पॉइंट जी, इसका डायरेक्शन क्या है, इसका डायरेक्शन है ये नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, तो इसको क्या बोलेंगे, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, इसको बोलेंगे नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। तो क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर क्या हो गया हमारा, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, मतलब option A Agra, Agra option हो गया। क्वेश्चन नंबर 1 और 2 आपने लोगों ने दोनों के दोनों बना लिए। किसी को क्वेश्चन नंबर 1 में डाउट गाइस, मैं इसको क्लियर आउट कर दूं, क्लियर करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। परफेक्ट, क्वेश्चन नंबर 2 सारे बच्चों ने खुद से बना लिया, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग। एंड एक बात और लिखना चाहता हूं मैं, एक बात और लिखना चाहता हूं मैं, I am proud of you all, I am proud of you all कि आप लोग पहली क्लास में अगर इतना काम कर पा रहे हो then I am literally proud of you all. ऐसे ही मेहनत करते रहो, पक्का इस बार SBI निकाल लोगे। गाइज मुझे अपनी स्टार्टिंग के डेज में आपको थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर करता हूं। जब मैं खुद प्रिपरेशन करता था ना, अपने स्टार्टिंग के दिनों में मैं इतना नहीं कर पाता था, सच बोल रहा हूं, मतलब आप लोगों को फ्लैटर करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, बट मैं लिटरली इतना नहीं कर पाता था, मुझे चीजें समझ नहीं आती थी, मैं बहुत कंफ्यूज रहता था, यार नॉर्थ क्या है, यार नॉर्थ क्या है, साउथ क्या है, ईस्ट क्या है, वेस्ट क्या है, कैसे बनाना है यार, नॉर्थ ईस्ट क्या होता है। बट अगर आप लोग पहली क्लास में ये डिसाइड कर पा रहे हो कि नॉर्थ ईस्ट क्या है, नॉर्थ साउथ कैसे है, तो लिटरली आप लोग बहुत अच्छे हो।
और मेरी तो 79 रैंक आई थी आईबीपीएस में। आप लोग फर्स्ट सेकंड वालों में रहोगे। I am, अगर ये मेहनत, इतनी मेहनत करोगे तो I am pretty sure कि फर्स्ट सेकंड वाले बच्चों में पहुंच जाओगे, जिनकी रैंक आती है ना पहली दूसरी टॉपर हम लगाएंगे, फिर the ALFA Banker से हमने निकाला पहला टॉपर। <laughs> अमेजिंग अमेजिंग। चलो क्वेश्चन नंबर 3 और 4, ये क्वेश्चन आपके सामने है, आप लोग भी बनाओ, मैं भी बनाता हूं, जल्दी से बनाने की कोशिश करते हैं, देखते पहले कौन बनाता है। भाई अरुण स्टार्ट, मैं चलो स्क्रीन पे बनाता हूं। भाई अरुण चालू करता है चलना अपने घर से, ठीक है। ही वॉक साउथ पांच, अ, सात मीटर टू द साउथ। भाई 7 मीटर चलता है वो साउथ में, ये रहा अरुण बंदा है, ये 7 मीटर चलता है साउथ में, ठीक है। उसके बाद ये राइट मुड़ जाता है, उसके बाद राइट मुड़ता है। राइट कैसे होता है, उल्टा होता है, ठीक है, राइट मुड़ता है, राइट मुड़ जाता है। चलो राइट मोड़ देते हैं इसको। अब 6 किलो, ठीक है, आगे लिखा है देन ही कवर 6 मीटर, 6 मीटर चलता है। उसके बाद एक और राइट लेता है और 10 मीटर चलता है, एक और राइट लेता है, एक और राइट लेता है। भाई देखो एक बच्चा कंफ्यूजन जो एक और करता है कि यहाँ पे है 7 मीटर और ये है 10 मीटर, तो 7 मीटर वाली जो लाइन है वो 10 मीटर से छोटी होनी चाहिए, नहीं तो कंफ्यूजन बहुत ज्यादा हो जाएगा आपको और आप गलत डायरेक्शन पिक कर लोगे। तो 7 मीटर है, दूसरा 10 मीटर है, तो 10 मीटर वाली लाइन लंबी बनाओ, ठीक है। हमने लंबी लाइन बनाई 10 मीटर वाली। आगे क्या लिखा है, देन ही कवर्स 2 मीटर। अच्छा, उसके बाद लेफ्ट मुड़ता है वो, 10 मीटर के बाद वो मुड़ता है लेफ्ट, फिर वो 2 मीटर चलता है and takes a left turn, उसके बाद एक और लेफ्ट टर्न लेता है और फिर 27 किलोमीटर चलता है। भाई 10 किलोमीटर ये हो गया, उसके बाद 17 किलोमीटर और हो गया। भाई यहाँ पे एक लाइन बना देता हूँ, ये है 10 किलोमीटर, ये है 17 किलोमीटर, 27 किलोमीटर चला, यहाँ पहुंच गया। Finally he takes a left turn, left turn, left turn, left मतलब इधर जाएगा, and covers 1 metre, and covers 1 metre, 1 metre और कवर करता है और यहां वो महाशय यहां पहुंच गया, मतलब यहां से चालू हुए यहां पहुंच गए। क्वेश्चन नंबर 3, भाई कितने लोगों ने मुझसे पहले बना लिया? भाई मैं क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर मार्क कर दूं कि रुकूं आप लोगों के लिए? <coughs> गाइस बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, आज हम क्वेश्चंस पे फोकस करेंगे, पूरा का पूरा फोकस क्वेश्चंस पे रहेगा हमारा। जितने भी बच्चे अभी अभी सेशन से जुड़े हैं जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए, और अगर आप पहली बार द ALFA Banker पे आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो के लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और सारे बच्चों को बोलिए कि फटाक से आ जाएं और हमारे twenty, 21 डेज चैलेंज बैच को पूरी अच्छी तरीके से ज्वाइन करें। क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर क्या है? What is the shortest distance between his house and his office? भाई उसके घर में और उसके ऑफिस में छोटा सबसे नजदीकी डिस्टेंस क्या है मुझे बताओ। भाई ये वाला आंसर आप ही बताओगे, मैं आप लोगों के लिए वेट कर रहा हूं, ये वाला आंसर आप लोगों को ही बताना है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है उसके घर में और उसकी ऑफिस में? ए ए ए ए आंसर आने लग गए हैं। ए ए ए आगरा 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 आगरा। भाई राइट आंसर क्या है भाई जल्दी बताओ, सही बोल रहे हैं बच्चे गलत बता रहे हैं? भाई राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 3 का?
तो भाई ए ए क्यों आंसर क्या है, 25 मीटर है या आगरा है? चलो आप लोगों के साथ सॉल्व करता हूं भाई। ये है 7 मीटर, इसका ऑफिस, इसका घर है यहाँ पे भाई, ऑफिस है इसका यहाँ पे। टोटल डिस्टेंस निकालो भाई। हमें जब भी डिस्टेंस वो पूछता है तो हमें हाइट और परपेंडिकुलर नीचे बेस चाहिए होता है, दो चीजें चाहिए होती है। इस टोटल हाइट की वैल्यू क्या है भाई, ये ऊपर है 7 मीटर, नीचे हमने निकाला 17 मीटर, तो 7 प्लस 17 कितना हो गया, ये हो गया हमारा 24 मीटर। टोटल हाइट हो गई हमारी 24 मीटर। इस बेस की वैल्यू क्या है, इस बेस की वैल्यू क्या है भाई, यहां तक इतना देखोगे तो ये है आपका 6 मीटर, और ये टोटल की वैल्यू ऊपर हमें गिवन थी 2 मीटर, ये आधा उसमें से चल चुका है 1 मीटर, तो यहाँ पे 1 मीटर और रह गया, तो 6 प्लस 7 ये होगा 7 मीटर। तो भाई एक है 24, ये है 7, तो भाई हाइपोटेन्यूज की वैल्यू क्या आ गई, 24 स्क्वायर प्लस 7 स्क्वायर। इसमें किसी को डाउट? भाई 24 स्क्वायर क्या होता है भाई, 24 स्क्वायर होता है सर 576, प्लस करेंगे सर इसमें 49, भाई 576 प्लस 49 कितना हो गया, हो गया 625 और 600, अरे सॉरी ये हो गया आपका 625 और 625 का अंडर रूट क्या होता है, वो होता है 25। किसी बच्चे को डाउट 25 क्यों आया, किसी बच्चे को डाउट? राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, option Delhi 25 metre, option Delhi 25 metre. पूरा क्लियर हो जाना चाहिए क्वेश्चन नंबर 3 सारे बच्चों को, एक भी बच्चे को डाउट नहीं होना चाहिए कि ऑप्शन 3 कैसे आया। अब मुझे बताओ क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर क्या है, व्हाट इज द, यहां पे ले आता हूं, अब बताओ what is the direction of his office with respect to his house. भाई उसके ऑफिस का डायरेक्शन उसके घर के डायरेक्शन के रिस्पेक्ट में क्या है? <clears throat> ये लो करो क्वेश्चन को, <clears throat> सॉरी, उसके ऑफिस का direction with respect to his house क्या है, लिख के बताओ मुझे। North east, north west, south west, south east क्या है भाई? इस डायरेक्शन को हम क्या बोलेंगे भाई? ये डायरेक्शन है, ये है डायरेक्शन, ये ये बड़ा वाला जो मैंने लाइन बनाया ये क्या है भाई? ये किसके बीच में आ रहा है? ये आ रहा है साउथ और वेस्ट के बीच में। तो मैं इसको क्या बोलूंगा? क्या मैं इसको साउथ वेस्ट नहीं बोलूंगा भाई? मैं इसको साउथ वेस्ट ही बोलूंगा, ये तो छोटा बच्चा भी बता देगा। ऑप्शन क्या हो गया right? Option Agra, option Agra question number 4 का राइट आंसर है। किसी भी बच्चे को डाउट भाई, किसी भी बच्चे को डाउट आया क्वेश्चन नंबर 4 में? I think कुछ बच्चों को क्वेश्चन नंबर 3 में डाउट है। एक बार हम क्वेश्चन नंबर 3 फिर से देख लेते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर 3 फिर से देख लेते हैं, कोई बात नहीं है भाई। ये क्वेश्चन नंबर 3 बोल रहा है कि what is the shortest direction between his house and his office. भाई उसके घर में और उसके ऑफिस में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है, सबसे नजदीकी सबसे करीबी डिस्टेंस क्या है। जब भी हमें डायरेक्शन निकालना होता है, डिस्टेंस निकालना होता है, तो हम क्या करते हैं, डायरेक्शन ढूंढते हैं। देखो ये है उसका घर, यहां है उसका ऑफिस, यहां है उसका ऑफिस, ठीक है, इतना हमें समझ आ गया। अब हमने क्या करा, ये जो उसका घर है हमने देखा कि भाई घर तो हमें समझ आ गया, पर हम डायरेक्शन कैसे निकालेंगे।
हमने क्या करा, घर से ना उसके बॉटम तक की एक लाइन बनाई, ये वाली हमने एक लाइन बनाई, ये वाली लाइन। हमने देखा कि भाई सात मीटर तो यहां पे हमें मिल गया, ये सात मीटर था। अच्छा कलर चेंज कर लेता हूं मैं भाई, सात मीटर तो मुझे ऑलरेडी यहां पे मिला हुआ था, देखा सात मीटर तो इसी की लेंथ थी। हमने ये नीचे वाले की लेंथ यहां पे निकाली थी, भाई ये है सत्रह मीटर। तो हमें ये पता चला इस टोटल हाइट की वैल्यू कितनी आएगी, seven metre plus seventeen metre, total value आ गई इसकी ट्वेंटी फोर मीटर। क्लियर है, बेसिक चीज है। अब हमने देखा हमें हाइट मिल गई, हमें बेस और मिल जाए तो मैं जल्दी से पाइथागोरस थ्योरम लगा दूंगा। हाइट का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर। भाई हाइट मेरी आ गई चौबीस मीटर। अब मैंने सोचा बेस कितना होगा, भाई बेस ऐसे देखो, अब बेस में क्या देखोगे, ये वाला डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस देखोगे। भाई इतना आपको ऑलरेडी पता है कि ये छह है, हमको यहां तक जाना है, ये छह है। इस टोटल की डिस्टेंस कितना है, ये दो मीटर है, ये हमें क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, दो मीटर है। भाई ये दो मीटर है, इसमें से ऑलरेडी ये एक मीटर कवर कर चुका है, भाई एक मीटर कवर कर चुका है, तो ये एक हो गया, तो ये एक हो गया, तो इसकी डिस्टेंस कितनी हो गई टोटल, इसकी लेंथ कितनी हो गई छह मीटर प्लस एक मीटर, टोटल कितना हो गया मेरा सात मीटर। ठीक है, तो मतलब बेस की लेंथ कितनी हो गई सात मीटर, हाइट की लेंथ कितनी हो गई चौबीस मीटर, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर करोगे तो इसका ऐड करोगे तो आ जाएगा आपके पास छह सौ पच्चीस। छह सौ पच्चीस करोगे उसका अंडर रूट निकालोगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब किसी को डाउट? अब जितने भी बच्चे थे जो डाउट बोल रहे थे, अब किसी बच्चे को डाउट क्वेश्चन नंबर थ्री में? गाइस जल्दी जल्दी बताइए, क्वेश्चंस बहुत सारे हैं आज, पंद्रह सोलह सत्रह क्वेश्चन करने हैं, टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा आज, पर मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी, मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी, पूरा डेडिकेशन के साथ करनी पड़ेगी, तभी जाके बेटा आज आपको direction_sense निचोड़ के पढ़ा दूंगा, इतना पढ़ा दूंगा कि आज के बाद ना direction_sense में प्रॉब्लम नहीं आएगी किसी बच्चे को। नो नो नो, सबको क्रिस्टल क्लियर हो चुका है, राइट। अब जितने भी बच्चे अभी अभी चैनल से जुड़े हैं, मैं आपको एक बात बहुत अच्छे से बोलना चाहता हूं और चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूं, जल्दी से इस चैनल के लिंक को शेयर करो, क्लास के लिंक को शेयर करो, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास चल रही है। इसी के साथ चाहे इस क्लास को लाइक करो और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लो। हम चलते हैं आगे, ये तीनों चीजें जल्दी से कर लो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब। क्वेश्चन नंबर थ्री फोर हो चुका है, क्वेश्चन नंबर सेवन और फाइव से सेवन आपकी स्क्रीन पे है। गाइस अगले तीन क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, साथ में बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, चलो साथ में बनाते हैं। Person from point H walks towards each, अब पर्सन फ्रॉम पॉइंट एच, अच्छा चलो मैं बोलता नहीं हूं, आप लोग डिस्टर्ब हो गए, मैं खुद से बना लूंगा। A person from point H walks towards east from for seven metre, भाई एक बंदा एच है वो ईस्ट की तरफ चलता है सात मीटर आई तक।
उसके बाद राइट टर्न लेता है और चार किलोमीटर चलता है। भाई राइट टर्न लेता है और चार चलता है, कहाँ पे पहुंच जाता है, पॉइंट जे पे, जे पर पहुंच गया। At point J he turns towards right, okay right मुड़ जाता है, साउथ में है तो साउथ में इसका राइट उल्टा होगा, तो साउथ का इसका राइट यहाँ हो गया। कितना चलता है, तीन मीटर। ये जो तीन मीटर है ये मेरे सात मीटर से छोटी होनी चाहिए, कॉमन सेंस। सात मीटर से छोटी मैंने बनाई, इतना चला, फिर पॉइंट ये है, पॉइंट के, ये पॉइंट मैंने के बना दिया, ठीक है। अब इसने क्या करा, point K from where he turns towards north, ऊपर की तरफ वापस मुड़ जाता है और आठ किलोमीटर चलता है। भाई आठ किलोमीटर और चलता है ऊपर की तरफ, ये चलाया मैंने इसको आठ किलोमीटर। भाई चार किलोमीटर ये ऑलरेडी चल चुका था, तो ऊपर मैंने चार किलोमीटर इसको और चला दिया, ये टोटल आठ किलोमीटर हो गया। और ये पॉइंट कौन सा आ गया, पॉइंट आ गया मेरा एल। अब पॉइंट एल पे इसने क्या करा, from point L he walks five metre towards right, right लेता है और कितना चलता है, पाँच मीटर। भाई पाँच मीटर चलता है, चलो थोड़ा लंबा लाइन बनाओ भाई, तीन मीटर तो यही हो गया इसका, ठीक है, तीन मीटर ये हो गया, तो ये दो मीटर हो गया। और कहाँ पहुंच गया, पॉइंट एम पे। Finally he takes a right turn and walks for छह मीटर, छह मीटर चलता है, छह मीटर चलता है, सात नहीं चलता है, ये टोटल है सात मीटर। भाई एल और के के बीच में कितना डिस्टेंस है, आठ मीटर। अच्छा आठ मीटर छः है, छः तो यहाँ तक आ जाएगा, नीचे तक आ जाएगा। एक सेकेंड एक सेकेंड, इसको हटाओ यहाँ से। तो छः मीटर चलता है, तो छः मीटर में यहाँ तक बनाऊंगा और क्या करेगा, ये कहाँ पहुंच गया, पॉइंट एन पे पहुंच गया। बस बन गया भाई। कितने बच्चों का बन गया? अब भाई क्वेश्चन नंबर फाइव करें जल्दी से फटाक से। भाई क्वेश्चन नंबर फाइव कर लेते हैं फटाक से। Question number five, what is the shortest distance between point K and point N? Point K और पॉइंट एन के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है भाई? नीचे वाला डिस्टेंस देखो कितना है भाई, नीचे वाला डिस्टेंस देखो कितना है, ये है टोटल पांच, टोटल पांच मीटर नीचे है पॉइंट के और पॉइंट एन। ऊपर की तरफ देखो, ऊपर की तरफ कितना है भाई, ये टोटल छह है, ये टोटल आठ है, तो ये दो ही बचेगा ना। दो और पांच, दो और पांच कितना होता है, पच्चीस और चार, under root twenty nine, option C. कितने बच्चों को आ गया ऑप्शन सी? अरे क्या बात है योगेश मखीजा जी, टेंथ क्लास में होके भी फॉलो कर रहे हैं, बहुत बढ़िया भाई। SBI PO, SBI आपको पाके धन्य हो जाएगा अगर आपको आज से इतना, आपकी जो थॉट प्रोसेस इतना क्लियर है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर ऑप्शन सी, सारे बच्चों का हो गया, परफेक्ट। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे अब सारे बच्चे साथ में। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाओ भाई, क्वेश्चन नंबर सिक्स करो। In which direction is point N with respect to point I? भाई पॉइंट एन पॉइंट आई के रिस्पेक्ट में कहां पर है भाई? पॉइंट आई कहां है, पॉइंट आई कहां है, पॉइंट आई है यहां पर। पॉइंट एन कहां है भाई? डायरेक्शन क्या होगा, क्या ये वाला डायरेक्शन होगा? क्या ये मैं ईस्ट बोलता हूं, क्या मैं ये साउथ बोलता हूं, तो इसको क्या मैं साउथ ईस्ट बोल पाऊंगा? बिल्कुल बिल्कुल बोल पाऊंगा। तो राइट आंसर क्या ऑप्शन क्वेश्चन सिक्स का दिल्ली।
गाइस क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर दिल्ली है। कैलकाटा कैलकाटा क्यों बोल रहे हो? क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर इज दिल्ली। कितने बच्चों का राइट राइट आंसर दिल्ली आया है? Delhi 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 Delhi, perfect perfect. देखो ये स्पीड चाहिए, ये अपन साथ में बनाएंगे आज स्पीड। अब चलते हैं फटाक से क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन एक झटके में आपको दिखाऊंगा और आपको ऐसे ही सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर दो। What is the total distance travelled by the person from point H to point M? Total distance कितना चला है पॉइंट एच से पॉइंट एम, इन सबको ऐड करना है अब आपको। टोटल डिस्टेंस पूछ रहा है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं पूछ रहा है। देखो फर्क देखो भाई, एक चीज होती है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में हम क्या करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, फिर यहाँ पे इसका एच फाइंड करते हैं। ये बोल रहा है टोटल डिस्टेंस कितना चला है। टोटल डिस्टेंस में आप हर चीज को ऐड करो। टोटल डिस्टेंस फाइंड करना है तो हर चीज को ऐड करना पड़ेगा। मैं एक बार आप लोगों को क्वेश्चन दिखा देता हूं, क्वेश्चन देखो और हर चीज को ऐड करो। जितने भी डिस्टेंस दिए हैं सबको ऐड कर लो। Sorry, seven, seven plus four eleven, eleven plus three fourteen, fourteen plus eight twenty two, twenty two plus five twenty seven, twenty five और twenty seven plus six thirty three, यही है ना। Seven plus four eleven, eleven plus four, seven plus four eleven, eleven plus three fourteen, twenty two, twenty two, twenty eight, thirty three, thirty three, thirty three kilometre या थर्टी थ्री मीटर आंसर होगा। राइट आंसर क्या हो गया? Option Delhi, none of the above. अरे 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 सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने जल्दबाजी में कर दिया। ट्वेंटी सेवन मीटर, हाँ हाँ ट्वेंटी सेवन, मैंने एक ज्यादा गिर दिया। ट्वेंटी सेवन मीटर राइट है, option Agra, twenty seven metre, twenty seven metre right है। ठीक है ठीक है भाई, सारे के सारे बच्चों ने क्वेश्चन कर लिया, हो गया। चलें फाइनल, अगला मूव करें। अब मुझे बताओ किसी बच्चे को डाउट आ रहा है? किसी बच्चे को डाउट आ रहा है? हाँ मैं समझ गया। मैं अरे मैंने क्या करा, एक ज्यादा बढ़ा दिया था उसने, मैंने सेवन और ऐड कर दिया था, मैंने सिक्स और ऐड कर दिया था, इसने एम तक पूछा है, हमने एन तक को ऐड करा तो हमसे गलती हो गई थी। तो थर्टी थ्री टोटल डिस्टेंस है गाइस, उसमें से आपको छह मीटर और माइनस करना पड़ेगा एम और एन के बीच का डिस्टेंस, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन मीटर। ठीक है, ये बेसिक एक हुआ हमारे से कि हमने क्या करा, थर्टी थ्री टोटल ऐड करा, उसमें से छह हमें एम और एन का कम करना था, तो आंसर कितना आ जाएगा, सत्ताईस मीटर। किसी भी बच्चे को डाउट भाई क्वेश्चन नंबर सेवन में? भाई किसी भी बच्चे को डाउट क्वेश्चन नंबर सेवन में?
Right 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 right. Question number seven में किसी को डाउट नहीं है, ठीक है। अब आप मुझे ये बताओ, क्या कॉन्फिडेंस आ रहा है थोड़ा सा Direction_sense में? क्या ऐसा लग रहा है कि Direction_sense के सर पांच क्वेश्चन बनाने में तो सर अब एक से डेढ़ मिनट में हम कोशिश कर सकते हैं और कॉन्फिडेंस थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस से ही आएगा, पर अब सर कोशिश कर सकते हैं कि पांच क्वेश्चन एक से डेढ़ मिनट में बना लें? जल्दी पांच क्वेश्चन एक से डेढ़ मिनट में बनाने वाला कॉन्फिडेंस आ रहा है कि नहीं आ रहा? लग रहा है वहां तक पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच पाएंगे? बिल्कुल पहुंच पाएंगे, पहुंचेंगे, और आज के आज इस सेशन के एंड होने से पहले पहले ही पहुंचेंगे, और आप सबके सब खुद ही आंसर करोगे हर क्वेश्चन का, ठीक है। अब मैं दिखा रहा हूं आपको क्वेश्चन नंबर एट से नाइन, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज बहुत मजा आने वाला है क्लास में गाइस, और आज आप लोग खुद इतने क्वेश्चन करोगे ना, इतने कभी नहीं करे होंगे। चलो क्वेश्चन नंबर एट से नाइन साथ साथ में बनाएंगे। आपकी मेरे से अब लड़ाई है, मुझसे है भाई, मैं हूं आपका एग्जामिनर। चलो फटाक से क्वेश्चन नंबर एट और नाइन हम साथ में बनाएंगे, and your time starts now. Point E is eight kilometre to the north of point B. भाई पॉइंट ई बनाओ, is eight kilometre to the north of point V. Point T is nine kilometre to the east of point V. भाई point T is nine kilometre to the east of point V. Point T is five kilometre to the north of point K, five kilometre to the north of point K. K कहाँ है? बारह kilometre to the west of point S, बारह kilometre to the west of point S. Point M is सोलह metre to the north of point S. Point M is सोलह किलोमीटर टू नॉर्थ, सोलह किलोमीटर नॉर्थ, पांच ही हो गया, आठ ही हो गया, तेरह हो गया, तो मतलब इसके भी ऊपर जाएगा, सोलह तेरह से ज्यादा हो जाएगा, तो मैं इसके बहुत ऊपर ले जाऊंगा। और ये कितना है? ये है पॉइंट एम, ये है टोटल सोलह, ठीक है। और सोलह अगर मैं यहाँ से एक डॉटेड लाइन बनाऊंगा तो ये कितना बनेगा? ये है आठ और ये है पाँच, ठीक है, आठ और पाँच, ठीक है। Point P is to the south of point L, point P is to the south of point L and east of point E, east of point E मतलब पॉइंट पी कहीं यहाँ आएगा, पॉइंट पी कहीं यहाँ पे आएगा, ठीक है, हमें अभी पता नहीं है। पॉइंट एल is छह kilometre west of point M, छह kilometre west of point M, छह किलोमीटर, ठीक है, छह किलोमीटर बना लो भाई, ये रहा छह kilometre point L, point L, ये टोटल यहाँ पे यहाँ तक है टोटल बारह किलोमीटर, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है, बारह किलोमीटर है। Point O is exactly between point K and point S, point K और पॉइंट एस के बीच में आ गया पॉइंट ओ, पॉइंट ओ ये भी छह, ये भी छह, मतलब पॉइंट एल और पॉइंट ओ एक दूसरे के जस्ट ऊपर है, मतलब point L is to the north of point O, ठीक है। और क्या छूटा था? एक पॉइंट पी रह गया था, पॉइंट पी था ना, point P is to the south of P, ये रहा पॉइंट पी, यहां जाएगा, ये रहा पॉइंट पी, ये कितना किलोमीटर है? यहां से छह किलोमीटर है और यहां से कितना किलोमीटर है? नौ और छह, यहां से पंद्रह किलोमीटर है। भाई मेरा क्वेश्चन हो गया, कितने बच्चों ने बना लिया? क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या है भाई? क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर एट का right answer is what is the direction of point L with respect to point O. भाई what is the direction of point L with respect to point O, क्या आंसर कर रहे हो भाई?
भाई सही कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? पॉइंट एल पॉइंट ओ क्या है भाई? ये हम ऑलरेडी क्वेश्चन में ही बात कर चुके हैं कि point L is north of point O, north में बिल्कुल उसके सिर के ऊपर बैठा है पॉइंट एल, ठीक है। मतलब क्वेश्चन नंबर एट हो गया, क्वेश्चन नंबर एट सबका हो गया। सारे बच्चे जितने भी अभी अभी क्लास में हैं सारे बच्चे आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या आया है। हर बच्चे को आंसर करना है भाई, चाहे आपसे हो या ना हो, मतलब ऑब्वियसली होना जरूरी है, आ, पर कितना भी आपको टाइम लगे बट हर बच्चे को सॉल्व करना है और आंसर देना है। राइट आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का? Question number eight, question number perfect perfect perfect, north north north, Bombay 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 Bombay, सारे बच्चों का राइट आंसर। अब क्वेश्चन नंबर नाइन फटाक से करो। Question number nine, what is the shortest distance between point M and K? भाई एम और के के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है? <coughs> ये लो, पॉइंट एम और के के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है ये बताओ मुझे। एम और के के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है भाई? एम और के का जो हाइट है, एक सेकंड भाई, एम और के में जो हाइट है उसकी डिस्टेंस क्या है भाई? उसका डिस्टेंस है सोलह किलोमीटर, ये मुझे गिवन है। बेस है उसका डिस्टेंस कितना है? बारह किलोमीटर, तो ये कितना आएगा? सोलह किलोमीटर का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर। सोलह का स्क्वायर कितना होता है ऑलरेडी पता है दो सौ छप्पन, बारह का कितना होता है ऑलरेडी पता है वन फोर्टी फोर, एडिशन कितना होता है ऑलरेडी पता है चार सौ, चार सौ का अंडर रूट कितना होता है ऑलरेडी हर बच्चे को पता है ट्वेंटी। राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन का? भाई क्वेश्चन नंबर नाइन का सर आंख बंद करके पूछ लेते सर, आंखें खोल के क्या पूछा, ये तो हमारी बेइज्जती हो गई सर। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर is Calcutta twenty. ये लग रहा है सर अब तो सर बच्चों वाले क्वेश्चन लग रहे हैं सर अब तो direction_sense में सर बहुत ही ऐसा ऐसे क्वेश्चन आएंगे क्या सर पेपर में, ऐसा लग रहा है क्या? अच्छा ऐसा कितने बच्चों को लग रहा है कि सर इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे क्या पेपर में? ऐसा किसी को लग रहा है कि सर ये तो, ये तो बहुत ईजी है सर, ये तो मुझसे अभी से बनने लग गए <clears throat> sir, मैंने तो आज कॉन्सेप्ट पढ़ा पहली बार आपसे समझा, अरे सर ये कैसे हो रहा है? क्वेश्चन नंबर नाइन में किसी को डाउट ट्वेंटी किलोमीटर्स कैसे आया? ट्वेंटी किलोमीटर्स में किसी भी बच्चे को डाउट? एग्जैक्टली इसी लेवल के क्वेश्चन गाइस, पूरे के पूरे एग्जैक्टली बोल रहा हूं, एग्जैक्टली मतलब लिख के देता हूं आपको, एग्जैक्टली एग्जैक्टली इसी लेवल के क्वेश्चन आपको फाइनल SBI PO के प्री और मेंस दोनों में देखने को मिलेंगे। मेंस में बस थोड़ा उसको बोला जाता है कोडेड, वो होता है कोडेड direction_sense, वो आ जाता है, पर वो भी बहुत ईजी है। अब आप, आ, आप लोग बोलोगे तो मैं अगली क्लास में आपको कोडेड वाले भी करवा दूंगा, वो इससे भी ज्यादा ईजी होते हैं, उसको तो मतलब करने में दिमाग लगाना ही नहीं है। बट कोई डाउट डर खत्म हुआ, एक, एक दिमाग में ऐसा लगा कि चलो फाइनली आज रीजनिंग का ना एक पूरा टॉपिक मैंने टिक मार्क कर लिया, पूरा टॉपिक मैंने कवर कर लिया। <clears throat> परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट। अब जिस जिस बच्चे को क्लास अभी तक अच्छी लग रही है और जिस बच्चे ने अभी तक शेयर नहीं करा है, गाइस देखो हम इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ रहे हैं बट स्टिल काफी बच्चे सेशन को शेयर नहीं कर रहे हैं। सो गाइस कीप शेयरिंग, सारे फ्रेंड्स को बोलिए जल्दी से आए, जल्दी से आए। टेलीग्राम, फेसबुक, फेस, व्हाट्सएप, जहां पर भी आप लोग एक्टिव है वहां पे शेयर करिए इस सेशन के लिंक को। और अगर आप पहली बार द ALFA Banker पे आए तो गाइस जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, because I know कि आपको इसकी इंपॉर्टेंस समझ आ गई होगी कि हम कितना इंपॉर्टेंट कंटेंट कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा हाँ, इसी के साथ एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बोलना भूल गया आपको। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि 21 डेज जो पूरा हमारा चैलेंज है ना, उसका मैंने प्रॉपर प्लेलिस्ट बना दिया है, ठीक है। तो सारे बच्चों को प्लेलिस्ट मिल जाएगा, ठीक है, सारे बच्चों को चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो अग-, अगर बाई चांस किसी बच्चे की क्लास छूट रही है तो आपको, आप उसको बोल दीजिए कि वो प्लेलिस्ट से देख सकता है। या अगर आप लोगों को कोई डाउट रह रहा है, आपको क्वेश्चंस वापस बार-बार देखने की जरूरत पड़ रही है, तो प्लेलिस्ट में सारी क्लासेस रिकॉर्ड होकर अपलोड होंगी। रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं सारी क्लासेस को और वहां पे वापस अपलोड हो रहे हैं। जितने भी नए बच्चे हैं मैं उनको बता दूं, हम डेली साढ़े नौ बजे सुबह साढ़े नौ ए एम पे क्लासेस ले रहे हैं। बहुत धुआंधार क्लासेस हो रही हैं, इंग्लिश की और क्वांट की हो चुकी है, आज हम कर रहे हैं रीजनिंग की क्लास। क्वेश्चन नंबर 9, भाई आप लोगों ने मुझे लग रहा है 30 मतलब आधे घंटे में 9 क्वेश्चन कर लिए अपने से, खुद से। अब अगले 3 क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे ला रहे हैं। अरे विदाउट टाइमर मैं क्यों चला रहा हूं? बिकॉज टाइमर की जरूरत नहीं है, यहां मेरे से कंपटीशन है आप लोगों का, आप लोग मुझसे जल्दी बनाना है क्वेश्चन, दैट्स इट। भाई कंपटीशन आपका टाइमर से नहीं है, यहाँ पे कंपटीशन मुझसे है, मुझसे जल्दी बना के दिखाओ क्वेश्चन। क्वेश्चन नेक्स्ट आप लोगों की स्क्रीन पे मैंने डाल दिया है, क्वेश्चन मेरे साथ चालू करो and your time starts now. Person P, a person starts walking from point P towards east direction, 3 metre चलता है एंड रीच पॉइंट क्यू, ये पॉइंट क्यू आ गया। Then he turns to the right and walks 4 metre, turns to the right and walks 4 metre and reach point R, point R पे पहुंच गया। Then he turns to the left, अच्छा लेफ्ट घूमता है, लेफ्ट हो गया, यहाँ पे हो गया उसका left, and, and walks 2 metre, 2 metre चलता है और कहाँ पहुंचता है, पॉइंट एस पे। Then he turns to the left, again left मुड़ता है, अगेन लेफ्ट, सॉरी कहाँ गया था मैं, हाँ, then he turns again left और 8 किलोमीटर चलता है पॉइंट टी तक, पॉइंट टी तक 8 किलोमीटर चलता है भाई, ये 8 किलोमीटर हो गया टोटल, ये हो गया total point T. Then he turns to the right and walks 3 metre to U, भाई turns to the right, turns to the right and walks 3 metre to U, 3 metre U. Then he turns to the right and walks 10 metre, 10 metre कितना हो गया भाई, ये है 8 किलोमीटर, ये है 10, तो भाई ये बीच में ऐसे लगाओ तो ये है ऊपर वाला 8, ये है 2, और ये फाइनल कहाँ पे पहुंच गया, ये पहुंच गया पॉइंट वी पे। Finally turns to the right, turns to the right and walks 8 metre, 8 metre, 3 और 2 5, 5 और ये, ये आ गया 8 मीटर, ये पॉइंट पी के जस्ट नीचे आएगा, पॉइंट पी के जस्ट नीचे आ गया और ये हो गया डब्ल्यू, ये टोटल 8 मीटर। भाई कितने बच्चों ने बना लिया मुझसे पहले? सबसे पहले मैंने बनाया कि किसी बच्चे ने मुझसे ही पहले बनाया, ये बताओ। <clears throat> भाई कितने बच्चों ने मुझसे पहले बना लिया ये बताओ। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या है? जल्दी फटाक से, इस ये स्पीड चाहिए एग्जाम में, ये स्पीड कि आप लोग उसमें बातें भी कर रहा हूं मैं, क्वेश्चन भी बना पा रहा हूं दस पंद्रह सेकंड बीस सेकंड में। देखो direction_sense में आपको एक चीज बताता हूं, जहां पे आपकी आंखें चलती हैं ऊपर, आपका पेन चलना चाहिए नीचे, आपको देखने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। आंखें पेन, आंखें पेन, हैंड आई कोऑर्डिनेशन बहुत तगड़ा होना चाहिए, बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा। सी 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 सी, चेन्नई चेन्नई चेन्नई, ये स्पीड चाहिए हमें। कंपटीशन बेटा टाइमर से तो हो गया आपका, टाइमर से बहुत कंपटीशन लगा लिए बीस सेकंड तीस सेकंड, मुझसे लगा के दिखाओ। कंपटीशन करना है तो ढंग की जगह पे करो ना भाई, टाइमर से तो हर जगह करके बैठे हो ना कंपटीशन, नहीं इंप्रूव हो रहा है ना, अब मुझसे करो कंपटीशन। 21 डेज चैलेंज में आप लोगों का कंपटीशन है मुझसे, ठीक है। अच्छा कितने बच्चे तैयार हैं मुझसे कंपटीशन करने के लिए ये बताओ, कितने बच्चे तैयार हैं मुझसे कंपटीशन करने के लिए? भाई क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर क्या है? What is the shortest distance between P and R? P और आर के बीच में बच्चा भी बता देगा सर, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, फोर का स्क्वायर सोलह होता है, नाइन प्लस सोलह पच्चीस होता है, पच्चीस का अंडर रूट फाइव होता है, option C. Question number nine में किस बच्चे को डाउट है? क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर टेन में किस बच्चे को डाउट है? क्वेश्चन नंबर टेन में किस बच्चे को डाउट है? अरे कंपटीशन सही जगह करो, हो गया टाइमर, टाइमर वाले जमाने गए, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई है। और यहाँ पे आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लड़ाई नहीं है, यहाँ पे मेरी इंटेलिजेंस से लड़ाई है आपकी, मुझसे कंपटीशन है। क्वेश्चन नंबर टेन में किसी बच्चे को डाउट? आगे बढ़े, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन सबसे हो गया, ठीक है, हम मानते हैं। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन बोल रहा है in which direction is point T with respect to point V. भाई पॉइंट we के रिस्पेक्ट में पॉइंट टी कहां पर है या कहां पर लैंड करता है? भाई सबसे पहले हम ये देखेंगे कि पॉइंट टी कहां है। भाई पॉइंट टी कहां है? पॉइंट टी हमें यहां मिल गया। पॉइंट we कहां है? पॉइंट we हमें यहां मिल गया। भाई मुझे समझ आया कि इस तरीके का डायगोनल बन रहा है। भाई ऊपर वाली है नॉर्थ, ये नीचे वाला है वेस्ट, बीच में बोल देंगे नॉर्थ वेस्ट, उसको जयराम करेंगे, ऑप्शन मार्क करेंगे Bombay, north west Bombay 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 Bombay.
बॉम्बे बॉम्बे बॉम्बे, परफेक्ट। चलो फाइनली मतलब आज लग रहा है कि बच्चों को समझ आया है, कॉन्फिडेंस आया है। क्वेश्चन नंबर 12, इसी का, इसी का एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 12, ये भी अटेम्प्ट करो। In which direction is point P with respect to point W? In which direction is point P with respect to point W? Harshal, आप सर आप मेरे मोटिवेशन हो। अरे आप मेरे मोटिवेशन हो, आप लोग हो तब मैं तबीयत खराब में यहां बैठा हूं, आप लोगों की क्लासेस ले रहा हूं। आप लोग नहीं होते तो मैं क्लासेस नहीं लेता। हाँ बच्चे अभी मुझे कम लग रहे हैं, बट और ज्यादा बच्चे होंगे तो और ज्यादा मोटिवेशन आएगा अंदर से। बट फाइन, आई थिंक कि आप लोग शेयर नहीं कर पा रहे हैं सही जगह, कोई बात नहीं है। जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको बोल दीजिएगा करिए, सुबह सुबह बोल दीजिएगा, बोल, बोला करिए कि क्लासेस ज्वाइन कर लें और उसके साथ जल्दी से आए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर क्या है गाइस? क्वेश्चन नंबर 12 बोल रहा है what is the direction of P with respect to W। ये तो बेसिक चीज है, अंधे को भी समझ आ जाएगा, मतलब विदाउट एनी डिसरिस्पेक्ट, कुछ मैं गलत नहीं बोल रहा हूं, मैं आप लोगों को समझा रहा हूं। Point P is in north, मतलब ऑप्शन आगरा। किसी बच्चे को क्वेश्चन नंबर 12 में doubt? North north north, Agra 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 Agra, north, Agra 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 Agra, north north. अरे, अरे शिवांगी नॉर्थ वेस्ट कैसे हो सकता है? P is north of W, north west, ये नॉर्थ वेस्ट कहां से आ रहे हैं लोग? दो तीन चार, तीन चार लोग नॉर्थ, अरे north in the north, north, P, P कहां है? मैंने क्या बात करी थी अभी हमने कि पी डब्ल्यू के जस्ट ऊपर आ रहा है, सिर के ऊपर है, पी डब्ल्यू के, पी डब्ल्यू के सिर के ऊपर है, तो वो क्या हो गया? वो होता है नॉर्थ डायरेक्शन। हाँ मुझे लग रहा है आप लोगों ने डायग्राम गलत बना लिया होगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर ये हो गया गाइस। इतनी जल्दी किसी बच्चे ने क्वेश्चन नहीं करा होगा, मैं लिटरली बता रहा हूं। मैं बहुत सारी क्लासेस ऑलरेडी लेता हूं, the ALFA Banker पे भी ले सकता हूं, ले चुका हूं बहुत बार, बट लिटरली बता रहा हूं जितनी जल्दी आप लोगों ने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे हैं ना, किसी ने कभी नहीं करे। चलो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 13 से 15 आपकी स्क्रीन पे है, साथ साथ में बनाते हैं। चलो चलो, अरे कलर चेंज करना पड़ेगा मुझे, ब्लू कलर कर लेते हैं। चलो perfect. Arvind starts walking straight from point A towards north. अरे फिर तो क्लीन करना पड़ेगा।
ठीक है भाई, पॉइंट ए से नॉर्थ में चलना चालू करता है, कितना किलोमीटर चलता है? 16 मीटर चलता है, 16 मीटर चलता है। थोड़ा लंबा और बना लेते हैं। कहाँ तक पहुंचता है? पॉइंट बी तक। Now he turns towards east and walk 10 metre. भाई यहाँ से 10 मीटर मुड़ता है, 10 मीटर मुड़ता है ईस्ट में, ठीक है। पॉइंट सी, ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट सी है। Now he turn towards his right, right में मुड़ता है और 8 मीटर चलता है, 8 मीटर चलता है राइट, ओके ये है 8 मीटर। और ये कौन सा जगह हो गई? ये हो गया डी, ठीक है। Again he turn towards east, turn towards east, फिर से ईस्ट में चलता है and walk for 10 metre, and walk for 10 metre, ठीक है भाई, एक सेकेंड, ठीक है, यहां से 10 मीटर चलता है और ये कौन सी जगह है, कहाँ गया? Point E, point E, point E तक आ गया। From where he move towards south and walk 16 kilometre, 16 kilometre, 16, बहुत बढ़िया। ये 8 है, ये 8 है, ये ऊपर वाला 8 है यहाँ तक और ये नीचे वाला 8 है। ये कौन सा पॉइंट आ गया? पॉइंट एफ, पॉइंट एफ आ गया। Now he move to his right, move to his right, okay, move to his right and walk for 10 metre, ठीक है, जी तक पहुंच गया। परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट, ये इजी क्वेश्चन था मुझे लग रहा है ना, सारे बच्चों ने बना लिया होगा ये। मेरा पेन थोड़ा इशू कर रहा है अभी, अरे सही पॉइंट पे नहीं आ रहा। चलो ये भी 10 है, ये 10 है, ये पॉइंट जी है, पॉइंट जी और पॉइंट डी एक दूसरे के ऊपर नीचे हो गए। <coughs> उसके बाद वो कितना चलता है भाई? 8 मीटर चलता है और एच तक पहुंचता है, 8 मीटर चलता है। भाई सारे बच्चों ने बना लिया? <coughs> हाँ हाँ ठीक है, वो मेरा पेन प्रॉब्लम कर रहा था, नहीं तो मैं भी बना लेता। <laughs> चलो चलो चलो, मुझसे जीत गए सारे बच्चे, मुझसे जीत गए, चलो बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 13 का राइट, अरे ठीक है, अब इतना भी खुश नहीं होना है, क्वेश्चन का आंसर करो। क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर दो, क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर करो भाई। What is the shortest distance between G and E? भाई जी और ई के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है? C Calcutta, C C C C C. अबे डन वाले डन तो लिख रहे हो, आंसर भी लिखना है डन के बाद। क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर भी देना है। सॉरी 13 का सी। गाइस जितने भी बच्चे अभी तक लाइक नहीं करे हैं सेशन को, जल्दी से लाइक कर दीजिए, because likes increase नहीं हो रहे हैं। और इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, बट लाइक सबसे पहले कर लीजिए। भाई क्वेश्चन बोल रहा है what is the shortest distance between G and E? G और ई के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है? भाई 16, 16 का स्क्वायर और ये 10 का स्क्वायर कितना होता है? 256, 356 है ना, 356 के आसपास ही आएगा आंसर इसका।
हाँ मेरी तबीयत खराब है, मेरी तबीयत उतनी सही नहीं है, राइट, सबका सी आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आप सॉल्व करूं या सबका आंसर सी आ चुका है? सब बच्चों का आंसर सी आ चुका है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर थर्टीन सारे बच्चे ऑप्शन सी, सारे बच्चे को ऑप्शन सी आ चुका है, राइट। चलो इसको इरेज करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए सारे बच्चे, what is the shortest distance between B and F? B and F के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है भाई? बी कहाँ है? बी है यहां पर, एफ कहाँ है? एफ है यहां पर। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बताइए। सॉरी, बी और एफ के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है? आगरा, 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 फोर्टींथ का आगरा। अरे गलत आंसर कर रहे हो यार। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूं सबको भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या बोल रहा है, हमें बी और एफ के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करना है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में हम क्या करते हैं, हम ढूंढते हैं हाइट और परपेंडिकुलर, मतलब हाइट और बेस। टोटल बेस की वैल्यू कितनी आ गई भाई, यहाँ पे है टोटल टेन, भाई ये है टोटल टेन, ये है टोटल टेन, तो टोटल कितना हो गया ten plus twelve, ten plus ten, total distance base का हो गया ट्वेंटी। अब हाइट का मिलाते हैं, एफ यहाँ पे है, बी यहाँ पे है। भाई देखो ये वाली जो बीच की हाइट है ये मुझे पता है आठ, ये वाली मुझे पता है आठ और आठ सोलह, मतलब आठ और आठ और आठ, मतलब eight plus eight plus eight कितना हो गया ट्वेंटी फोर। हाइट की लेंथ हो गई मेरी ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर कर देते हैं सही से, तो मतलब एक हाइट हो गई ट्वेंटी फोर स्क्वायर, बेस की लेंथ कितनी हो गई, बेस की लेंथ हो गई मेरी twenty square, twenty square plus twenty four square मतलब five seventy six plus four hundred plus four hundred, ये हो गया nine seventy six, nine seventy six. अब इसको आप अंडर रूट कर लो, अंडर रूट करो जल्दी से, टू बाई टू करके बाहर निकालते रहो इसमें से भाई, डिवाइड कर लो नाइन सेवेंटी सिक्स को आप जल्दी से पहले तो डिवाइड कर लो एट से, एट से डिवाइड करो जरा इसको, कितना आएगा एट से अगर इसको काटोगे अरे पेन प्रॉब्लम कर रहा है आज। हाँ ठीक है, ये आ गया वन और वन और सेवन ये गया टू, वन और सिक्स ये गया टू, तो एक और बार टू से काट दो तो ये हो गया हमारा कितना सिक्सटी वन। ठीक है, सिक्सटी वन इंटू ये कितना है सिक्सटी वन इंटू सोलह अंडर रूट के अंदर। अरे यार एक सेकंड में, ये देखो सिक्सटी वन इंटू सोलह अंडर रूट के अंदर। अब ये सोलह किसका स्क्वायर होता है, फोर का स्क्वायर होता है, तो ये बाहर आ जाएगा। तो राइट आंसर हमारा फाइनल क्या हो गया, four under root sixty one. किसी बच्चे को डाउट इसमें फोर अंडर रूट सिक्सटी वन में? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का right answer is four under root sixty one, option Delhi. Perfect. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे मूव करें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आप लोगों को दिखा रहा हूं मैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो, इसका आंसर करो। What is the total distance covered by Arvind to reach point H? Point H तक पहुंचने में टोटल कितना डिस्टेंस कवर करा अरविंद ने? टोटल डिस्टेंस की बात हो रही है यहाँ पे, शॉर्ट डिस्टेंस की बात नहीं हो रही, टोटल डिस्टेंस की बात हो रही है। तो इनसे क्या करेंगे, देखो फाइनल पॉइंट देखो क्या है भाई, इनिशियल पॉइंट है मेरा ए, जहां से हम चालू हुए, कहां तक पूछ रहा है एच तक का, जो हमारा फाइनल पॉइंट है। तो इसमें हम क्या करेंगे, जितने भी हमें कैलकुलेशंस दिए हैं, नंबर दिए हैं क्वेश्चन में, हम सबको ऐड कर देंगे। भाई सोलह, भाई देखो यहां से चलो, अरे कलर चेंज करना पड़ेगा, हाँ भाई देखो सोलह मीटर, sixteen, sixteen plus ten twenty six, twenty six plus eight, twenty six plus eight thirty four, thirty four plus ten forty four, forty four plus sixteen साठ, साठ plus ten seventy, seventy eight, seventy eight ही होगा राइट आंसर। ऑप्शन में है, ऑप्शन में है, option E, option E seventy eight. Question number fifteen का right answer is option E seventy eight. किसी भी बच्चे को डाउट, किसी भी बच्चे को डाउट इस पूरे सारे क्वेश्चंस में? अब यहां पे हमारे आज के क्लास के क्वेश्चन खत्म हो गए। अब ये बताओ कि एक दो क्वेश्चंस और करने हैं तो हम होमवर्क में से एक दो क्वेश्चन और करें या फिर क्लास रैप अप करें? प्रैक्टिस और करनी है किसी बच्चे को? भाई प्रैक्टिस करनी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो पी, अगर रैप अप करना है तो लिख दो डब्ल्यू। भाई पी है या डब्ल्यू? भाई प्रैक्टिस और करनी है या रैप अप करना है सेशन? एक दो क्वेश्चन और देखने हैं।
Practice practice, homework homework, no doubt no doubt no doubt no doubt. चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं आप लोगों के साथ। एक इजी क्वेश्चन है, ये मैं नहीं करूंगा, ये मैं नहीं करूंगा, बट मैं क्वेश्चन नहीं दिखाऊंगा, आप लोग चंट हो जल्दी से क्वेश्चन कर देते हो। मैं पहले टाइमर चलाऊंगा आज। ये क्वेश्चन में मैं टाइमर चला रहा हूं, आपको मैं 45 सेकंड का टाइम दूंगा, 45 सेकंड का टाइम दूंगा मैं बच्चों को। 45 सेकंड के अंदर आपको ये वाला क्वेश्चन का आंसर करना है, जो मैं अब आपको एक क्वेश्चन दिखा रहा हूं। एक क्वेश्चन का आंसर बच्चे 45 सेकंड के अंदर करेंगे और उसके बाद हम रैप अप कर रहे हैं। Last question of today's class, पहला क्वेश्चन टाइमर के साथ, पहला क्वेश्चन टाइमर के साथ। क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन पे and your timer starts now. चलो टाइम अप। भाई कितने बच्चे बना पाए इस क्वेश्चन को? भाई क्वेश्चन नंबर 1 से 3 आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन मैंने अब आप लोगों को दिखाया है, आप लोगों को 45 सेकंड के अंदर बना कि नहीं है आपको मुझे बताना है। मैं इसके बाद आप लोगों को क्वेश्चंस दिखा रहा हूं, क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या अभी अभी आपको आंसर करना है तो आप अभी भी आंसर कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 1 2 आपकी स्क्रीन पे है, अभी आंसर करना चाहें तो अभी भी आंसर कर सकते हैं। गाइज इसके बाद क्लास के एंड में मैं आप लोगों से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने वाला हूं, तो कोई भी बच्चा जल्दी से अभी क्लास को लीव ना करे, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बट सबसे पहले इस क्वेश्चन का आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 1 2 किसी से नहीं बना, किसी से भी नहीं बना 45 सेकंड में, राइट? ठीक है, आंसर क्या है इसका?
बॉम्बे। ठीक है, अब आंसर आने लगे हैं अराउंड डेढ़ मिनट बाद, है ना, बॉम्बे। चलो, no Bombay, Bombay, I know I know, timer होता है तो एक स्ट्रेस होता है आप लोगों के ऊपर, टाइमर में स्ट्रेस होता है। राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर वन का बॉम्बे, राइट, बिल्कुल सही है, बॉम्बे। अब आने लगे आंसर, बॉम्बे बॉम्बे आने लगे, right, Bombay Bombay, B B B B B B B. अब गाइज ये वाला सेम क्वेश्चन आपको आपके उसमें मिल जाएगा, गाइडली के PDF बंडल में मिल जाएगा। वाला क्वेश्चन देख लो, ठीक है, क्वेश्चन देख लो आप लोग, ये सेम आपको गाइडली के PDF बंडल में मिल जाएगा। फाइन गाइज, मैं अगेन बोल रहा हूं कि अगर आपने अभी तक गाइडली का PDF बंडल बाय नहीं करा है तो जरूर जरूर बाय कर लो, because हमारा बेस मटेरियल जो है वो गाइडली का PDF बंडल ही रहने वाला है, ठीक है। वो हमारे एजुकेशन पार्टनर है, नॉलेज पार्टनर है इस पूरी सीरीज के, because उन्होंने हमारे एक बार कहने पे आपका पूरा का पूरा PDF बंडल से इंपॉर्टेंट कंटेंट निकाल निकाल के हमें दिया है। तो जरूर बाय कर लीजिए जल्दी से गाइडली का पीडीएफ मटेरियल, और ये वाला क्वेश्चन आपको गाइडली के PDF मटेरियल में मिल जाएगा। अगर आप गाइडली का पीडीएफ मटेरियल बाय करना चाहते हैं तो आप एक कोड लगा लीजिएगा ALFA, ALFA कोड लगाएंगे तो आपको 80% ऑफ मिलेगा, प्लस ऊपर से 12% और ज्यादा ऑफ मिल जाएगा, प्लस ऑफ, ठीक है, मतलब आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी, आपको बहुत सस्ते में मिल रहा है अभी, तो जल्दी से बाय कर लो। बट ये वाला जो इनका ऑफ है अभी ALFA कोड लगा के भी जो आपको 80 प्लस 12 मिल रहा है, ये इसका प्राइस इंक्रीज होने वाला है, तो इसलिए शिवरात्रि का कोई ऑफ चल रहा है अभी, तो जल्दी से इस ऑफ का फायदा उठाओ और जल्दी से बाय कर लो। गाइडली का अल्टीमेट PDF बंडल है 2022 वाला, अल्टीमेट PDF बंडल ही बाय करना, कोई दूसरा बाय मत करना, अल्टीमेट वाला, अल्टीमेट PDF बंडल जिसका नाम है वो वाला PDF बंडल बाय कर लेना, ठीक है। चलो <clears throat> अच्छा, अब लास्ट एक क्वेश्चन है मेरा आप लोगों से, मेरा आप लोगों से एक लास्ट क्वेश्चन है, थोड़ा दिल से दिल वाला क्वेश्चन है। आप लोग गाइस मुझे ये बताइए कि आप लोगों को मेरा टीचिंग का तरीका कैसा लग रहा है, इन क्लासेस का उद्देश्य कैसा लग रहा है, कोई फ्रूटफुल लग रहा है आप लोगों को, ये टीचिंग तरीका अच्छा लग रहा है? सर आपको टीचिंग का तरीका कैसा लग रहा है, आपको पढ़ाने का तरीका कैसा लग रहा है, क्या आपको लग रहा है कि हमें इसको और एक्सपैंड करना चाहिए, क्या आपको लग रहा है कि मुझे इसको और ज्यादा एक्सपैंड करना चाहिए? अरे पेन आज बहुत इशू क्रिएट कर रहा है, बिकॉज अगर हमारी ये जो एक नया हमने जो बैच चलाया है, जो हमने 21 डेज का एक नया इनिशिएटिव चलाया है गाइज, अगर ये इनिशिएटिव सक्सेसफुल होता है और इस इनिशिएटिव के बाद हम एटलीस्ट एटलीस्ट नए 5000 बच्चों को, अगर 5000 प्लस कैंडिडेट्स, मतलब अगर हम नए 5000 बच्चों को कम से कम अपने चैनल पर जोड़ पाते हैं, 5000 नए सब्सक्राइबर्स एटलीस्ट ला पाते हैं गाइज, आज हमारे हैं अराउंड 35,000 कैंडिडेट्स, मतलब आज हमसे जुड़े हैं अराउंड 35,000 बच्चे, 35,000 सब्सक्राइबर हैं हमारे। बट ये 21 डेज चैलेंज खत्म होते होते अगर 5000 ऐड हो जाता है, मतलब अगर हमारा सब्सक्राइबर बेस 40,000 के ऊपर जाता है, तब आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा, बहुत बहुत बड़ा प्लान है मेरे पास।
एक बहुत बड़ा प्लान है गाइस, मैं एक पूरा अरिथमेटिक के लिए भी बैच चालू करूंगा। अरिथमेटिक के लिए एक नया बैच मैं चालू करने के बारे में सोच रहा हूं, जिसमें जीरो से लेके आपको हर दिन एक टॉपिक पे बात करेंगे। जीरो से लेके हर दिन एक टॉपिक पे बात करेंगे। अरिथमेटिक का हम पूरा का पूरा सीरीज चालू करने वाले हैं। वो एक महीने का सीरीज रहेगा, एक दिन में हम तीस अलग अलग टॉपिक्स देखेंगे और अगर बड़े टॉपिक्स होंगे तो उनको दो से तीन दिन भी देंगे। भाई अगर हम देख रहे हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस बहुत बड़ा चैप्टर है, हमें समझ नहीं आता, तो हम कोशिश करेंगे भाई उसको तीन दिन दें, अगर फिर भी नहीं हो पाता तो चार दिन भी देंगे। बड़े बड़े टॉपिक्स को ज्यादा टाइम भी देंगे। बट उसके लिए हमें सबसे इंपॉर्टेंट है ये ये कलर चेंज करके बताता हूं आपको। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है भाई, सबसे इंपॉर्टेंट है हमें ये पांच हजार नए बच्चे जोड़ने। Because guys जब तक ये नहीं जोड़ेगा मुझे समझ नहीं आएगा कि एक्चुअली में जो हम कर रहे हैं वो सही जगह पहुंच भी रहा है या नहीं। वो सही जगह पहुंच रहा है वो हम कब रियलाइज कर पाएंगे, जब नए पांच हजार बच्चे हमारे चैनल पर आएंगे। आज पैंतीस हजार से जब हम चालीस हजार पहुंचेंगे तब हमें ये रियलाइज होगा कि हम सही जगह पर हैं। जब हम सही जगह पर हैं तो इस जो हम आज कर रहे हैं, जो हम मेहनत कर रहे हैं, इसको हम और ज्यादा मेहनत कब करेंगे? भाई मैं आपको, आप लोगों के लिए और ज्यादा मेहनत कब करूंगा, जब मुझे समझ आएगा कि नहीं भाई चालीस हजार बच्चे खड़े हैं जो अब अरिथमेटिक भी पढ़ना चाहते हैं, जिनको अरिथमेटिक में भी प्रॉब्लम है, उस दिन हम अरिथमेटिक की क्लासेस चालू करेंगे। सो गाइस अब आपका पूरा का पूरा ये बर्डन आप लोगों के लिए है। भाई आपका ये पूरा बैच चालू है सत्ताईस मार्च तक। सत्ताईस मार्च में टोटल आज से बचे हैं पच्चीस दिन। पच्चीस दिनों में आपको पांच हजार नए लोग लेके आने हैं चैनल पर, पांच हजार सब्सक्राइबर बढ़ाने हैं। इसका पूरा का पूरा प्रेशर मैं अब आप लोगों के ऊपर डाल रहा हूं। भाई मैं अपने से उठा के प्रेशर आप लोगों के ऊपर डाल रहा हूं। पांच हजार नए बच्चे लाने की जिम्मेदारी अब आप लोगों की है। हर जगह शेयर करिए, हर दोस्त को बोलिए, घर वालों को बोलिए, हर बच्चे को एटलीस्ट तीन नए सब्सक्राइबर लाने। भाई हर बच्चे को तीन नए सब्सक्राइबर लाने हैं। एंड I think कि भाई इतना तो आप कर ही सकते हो, तीन नए सब्सक्राइबर हर बच्चे को लाने हैं। अगर हर बच्चा इतना सब्सक्राइबर लाएगा कम से कम तीन, हम बहुत जल्दी बहुत ग्रो करेंगे गाइस। फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर अगर हम इक्कीस डेज सेशन में लाइक लेके आ पाए तो आप लोगों के लिए ये मेरी तरफ से एक रिटर्न गिफ्ट रहेगा। हम अरिथमेटिक पढ़ेंगे, मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा, खुद पढ़ाऊंगा हर चीज डिटेल में, जैसे ये सेशन में हम देख रहे हैं। अरिथमेटिक की भी क्लासेस आएंगी, बट उसके लिए आपको पांच हजार सब्सक्राइबर बढ़वाने हैं। फाइन। तो हर बच्चे को ये खुद पे अब ये होता है ना, ओनस होता है, इंग्लिश का वर्ड होता है onus, O N U S, onus लेना है अब हर बच्चे को अपने ऊपर, जिम्मेदारी लेनी है अब हर बच्चे को। गाइस देखो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, हम उतने बड़े नहीं हैं भाई। आज द ALFA Banker उतना बड़ा चैनल नहीं है कि मैं पैसा लगा दूं। गाइस अगर मेरे पास पैसा है तो मैं सोचता हूं कि मैं क्यों ना आप लोगों को गिव अवेज करूं। गाइस मैंने अभी चैनल पर गिव अवेज करे, मैंने गिव अवेज करे क्योंकि मुझे पता था कि अगर मेरे पास कुछ पैसा मैं किसी को देना चाहता हूं तो क्यों ना मैं उनको मदद करूं। मैंने आप लोगों को पांच मॉक टेस्ट सीरीज फ्री में दी भाई, मैंने बीस फुल कोर्स गाइडली के बंडल कोर्स बीस खरीद के आप लोगों के लिए दिए। एक महीने की पूरी सैलरी इस चीज में मैंने लगा दी। बट पैसा है तो मैं मार्केटिंग नहीं करना चाहता, मेरी मार्केटिंग आप लोग करेंगे और आप लोगों को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी कि नहीं सर अब आपको आज शाम से, आज सुबह इस क्लास के बाद से सर फर्क दिखेगा सर। वो जिम्मेदारी उठानी है हर बच्चे को, ठीक है। मेरे पास पैसा होगा मैं और ज्यादा गिव अवेज करूंगा, और ज्यादा गिव अवेज करूंगा। सैलरी पूरे महीने की लगा दी है, एक गिव अवे करने में महीने की सैलरी लगाई है मैंने, फिर जल्दी से गिव अवे करेंगे, बट पैसा मार्केटिंग में खर्च नहीं करूंगा मैं। Marketing, word of mouth publicity आप लोग ही करेंगे, हर बच्चे को करना है। फाइन गाइस, तो आज का सेशन खत्म हो गया। मैं जल्दी से, हाँ सॉरी, आप लोगों को मैं जल्दी से होमवर्क क्वेश्चंस दिखा देता हूं। ये होमवर्क सेम क्वेश्चन आपको आपके उसमें मिल जाएंगे, गाइडली के PDF Bundle में मिल जाएंगे, बाय कर लो। गाइडली का PDF Bundle ले लो, मेरे कहने से ले लो, बहुत मदद मिलेगी। प्री का, मेंस का कंटेंट एक जगह मिल रहा है, भटकते रहोगे। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम देख किसी भी पुराने बच्चे को पता है क्या आती है, वो भटकता है, उसको कंटेंट नहीं मिलता है। तो भटकने की बजाय कंटेंट ले लो, एक बार पैसा एक जगह जाएगा, टेंशन दुनिया भर की खत्म हो जाएगी। ये वन से थ्री है, ये वाला क्वेश्चन देख लो, पॉइंट जी is बारह metre to the north of point P, ये वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तीन से पांच है, person from point R walks छह metre towards the east and reaches point S वाला, ठीक है। ये हाँ एक ही वाला क्वेश्चन और है, दो क्वेश्चन और बचे हैं। एक क्वेश्चन नंबर सिक्स से एट है, person from point E walks towards the south direction from for पंद्रह metre and then takes a right turn वाला क्वेश्चन है ये वाला, और आखिरी ये वाला क्वेश्चन और है। हाँ क्वेश्चन नंबर नाइन से टेन, टोटल दस क्वेश्चन आप लोगों के लिए। एक क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं ना, तो तीन और बचे हैं। ये वाला क्वेश्चन देख लो, a person from his house rides बारह metre towards the east and reaches the hospital, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन एक बार और अच्छे से देख लो, where he takes a right turn and rights, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको गाइडली के PDF Bundle में मिल जाएंगे। कोई भी डाउट है किसी बच्चे को तो नीचे कमेंट सेक्शन में डाल देना। इसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भाई मैं देख रहा हूं कि आप लोग हार्ड वर्क नहीं कर रहे हो। गाइस पेपर नहीं निकाल पाओगे बिना हार्ड वर्क के, दिल से बोल रहा हूं। होमवर्क के क्वेश्चन मैं खुद के लिए नहीं देता हूं, मैं देता हूं आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए है वो होमवर्क के क्वेश्चन, तो उसको सॉल्व करना है आप लोगों को। जिम्मेदारी समझो, अच्छे से पढ़ाई करो। क्वेश्चन के आंसर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है आप लोगों को, सीरियस हो ही नहीं करियर को लेके। करियर को लेके सीरियस होना पड़ेगा भाई। ऐसा नहीं होता कि मैं आज सुबह मैंने मन बना लिया मैं SBI PO बन जाऊंगा, मम्मी मैं SBI PO बन रहा हूँ, पापा मैं SBI PO बन रहा हूँ, मैं कल SBI PO बन गया। भाई महीनों से, सालों से खून पसीना एक करके बच्चे मेहनत कर रहे हैं, तब जाके उनको बैच मिलता है SBI PO। कमाना पड़ता है, कमाना पड़ता है, देता कोई नहीं है इसको। You have to earn it भाई, you have to earn it, कमाना पड़ेगा। कमाओ, होमवर्क का हर क्वेश्चन करना है, उसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में डालना है। अगेन बोल रहा हूं, इस बैच के बाद मैं दो बच्चों को सिलेक्ट करने वाला हूं जिन्होंने हर दिन के होमवर्क क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में डाला है। जो बच्चे हर क्लास को अटेंड कर रहे थे, जो बच्चे बहुत ज्यादा अटेंटिव थे, उन दो बच्चों को मैं सिलेक्ट करूंगा और उनकी पूरी की पूरी तैयारी की जिम्मेदारी खुद लूंगा।
तो अगर आप चाहते हो कि आप उन दो बच्चों में से एक बच्चा बनो तो भाई तैयारी सीरियसली करना चालू करो। फाइन गाइस, आज का सेशन एंड करते हैं जल्दी से। इस सेशन के एंड होने के बाद आप लोग इस सेशन के लिंक को हर जगह शेयर कर दीजिए, सारे फ्रेंड्स को बोलिए द ALFA Banker पे आए, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइबर बढ़वाने की जिम्मेदारी अब किसकी है, वो है आपकी। Fine guys, see you in the next session, signing off. कल हमारी सुबह अगेन साढ़े नौ बजे क्लास है, वो वो तो और ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है। कल इंग्लिश की क्लास है, क्लोज टेस्ट की, सारे के सारे बच्चे आ जाना, ठीक है, सारे के सारे बच्चे क्लोज टेस्ट वाली क्लास में आ जाना, बहुत मजा आएगा, ठीक है। चलो, see you then, take care, keep preparing, subscribe the channel, like the video, share the channel.